Hello friends, welcome to Tapasvi IAS. आप सभी का स्वागत है हमारे इस नए लेक्चर में। देखिए, हमारा जो टॉपिक है आज का fundamental rights. This video is presented by me Kailash Kewal. देखिए, आप लोगों को मैं पहले लेक्चर में बता चुका हूँ कि Fundamental Rights क्या होते हैं, मौलिक अधिकार हमारे क्या हुए थे, ये कहाँ से लिए गए थे और सबसे पहले इनकी बात जो थी वो कहाँ की गई थी। जिस तरीके से आपको बताया कि सबसे पहले जो बात हुई थी वो इनकी ब्रिटेन में बात हुई थी और ब्रिटेन में बात होने के होने के लिए परंतु परंतु सबसे पहले हमने ये लिए थे कहाँ से, ये इनको हमने यूएसए से लिया था। और ये आर्टिकल 12 से लेकर के 35, यानी कि आर्टिकल 12 से लेकर के 35 तक ये आपको बताते हैं Fundamental Rights और, और ये जो कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट थर्ड में, यानी कि पार्ट थर्ड में इनके बारे में जो है वो बात की गई थी। देखिए, आप लोगों को मैंने बताया था कि आपके अधिकार क्या-क्या हैं, मौलिक अधिकार किस किस तरीके से आप लोगों को दिए गए थे और ये इनका अलग-अलग नाम दिया जा गया था। जैसे भारत के अंदर इसको मैग्ना कार्ट कहा जाता है, मैग्ना कार्ट ऑफ इंडिया कहा जाता है। फ्रांस के अंदर इसे मानव अधिकार घोषणा पत्र कहा जाता है और अमेरिका के इसे अधिकार पत्र कहा जाता है। मतलब अलग-अलग जगह इसको अलग-अलग नाम से जाना जाता है और सभी जगह सभी अलग-अलग देशों में इसके सभी अधिकारों के सभी से अलग-अलग अधिकारों की बात की गई थी। और आपको ये जैसे मैंने ये बताया था कि मूल अधिकारों की संविधान के अंदर जो हमारा भारतीय संविधान है उसके अंदर मूल अधिकारों की कोई परिभाषा नहीं दी गई है। तो और सबसे पहले ये आपको बताया था कि सबसे पहले ये इंग्लैंड के अंदर आया था सन 1215 में। क्यों? क्योंकि स्टार्ट करने से पहले आपको थोड़ा सा रिवीजन है पिछला जिसके बारे में बता दिया गया। अब देखिए, ये जो मौलिक अधिकार थे, आप लोगों को पता है क्यों इनकी जरूरत पड़ी और बिना इनके काम जो चलना था वो मुश्किल था। देखिए, Fundamental Rights का जो वेटेज आपके exam में वो बहुत ज़्यादा है। यानी कि कहते हैं अगर आपके exam में चार क्वेश्चन पॉलिटी से पूछे जा रहे हैं तो ज़्यादा नहीं तो उसमें कम से कम एक क्वेश्चन Fundamental Rights से आपका हंड्रेड परसेंट रहेगा। यानी कि एक क्वेश्चन Fundamental Rights से पूछा जाएगा। और ये आपके जो बुक का सबसे मेन और इम्पोर्टेंट चैप्टर है, जो इसको प्लीज़ थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा और दोनों से ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा। क्यों? क्योंकि ये इसका जो वेटेज है वो बहुत ज़्यादा, अगर इसके वेटेज की बात करें तो इसका वेटेज जो है वन इज to फोर के अनुपात में, यानी कि चार क्वेश्चन में से कम से कम एक क्वेश्चन है जो वो इसके अंदर से आएगा। और इस हिसाब से जैसे मैं आगे चलता हूँ बताने से इसको स्टार्ट करता हूँ। तो आप सभी को ध्यान रखना है कि भाग तीन में और आर्टिकल 12 से 35 में करता है और यूएसए से ये लिया गया है। तो आगे देखते हैं हम लोग इसके बारे में बात करते हैं। देखिए, Fundamental Rights के बारे में हम लोगों ने, मैंने आपको पहले डिटेल में ही बता दिया था कि किस तरीके से हमारे जो exam टोटल Fundamental Rights थे वो हमारे सात थे, परंतु एट प्रेजेंट में जो है हमारे छह फंडामेंटल राइट में, जिसमें आपका राइट to प्रॉपर्टी था जिसको उसको हटा दिया गया था, आर्टिकल 31 था, परंतु एट प्रेजेंट उसको आपके संविधान के भाग 12 में आर्टिकल 300 ए यानी कि आर्टिकल 300 ए के अंदर इसको डाल दिया गया। पहले ये एक आपका फंडामेंटल राइट था, बट एट प्रेजेंट जो इस समय ये बना है, इस समय इसको एक लीगल राइट बना दिया गया, यानी कि कानूनी अधिकार बना दिया गया है। ठीक है ना, एक अमेंडमेंट करा था उसके आधार पर, जैसे कि आपको बता दिया गया था। देखिए, आज के हम जो टॉपिक में पढ़ेंगे वो हम पढ़ेंगे आज का राइट to इक्वलिटी यानी कि समता अधिकार का अधिकार, आर्टिकल 14 to 18। दूसरा आता है आपका राइट to फ्रीडम यानी कि स्वतंत्रता का अधिकार, आर्टिकल 19 से 22। तीसरा आता है राइट अगेंस्ट एक्सप्लोइटेशन यानी कि शोषण के विरुद्ध अधिकार, आर्टिकल 23 से 24। और चौथा आता है आपका right to freedom of religion यानी कि धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, आर्टिकल 25 से लेकर 28 का। तो ये चारों के चारों टॉपिक है जो आज के हम वीडियो लेक्चर में कवर करेंगे। तो इनको प्लीज थोड़ा सा ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा कि बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ये आपके exam के लिए भी, आपके लिए भी। तो let's start. देखिए, स्टार्ट करते हैं। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि इसके बारे में आर्टिकल 12 से लेकर 35 तक बात करी, बात, बात कर रही है, परंतु जो अधिकारों की बात करी गई है वो बात करी गई है 14 से लेकर के आर्टिकल 14। तो इसमें आर्टिकल 12 जो है इसमें डेफिनेशन दी गई है स्टेट की, यानी कि स्टेट जो है वो राज्य है, राज्य की क्या परिभाषा दी गई है। अब राज्य की जो परिभाषा दी गई है उसके आधार पर बताया गया कि राज्य क्या है। और देखिए, राज्य के परिभाषा को देने से पहले हम ये कहते हैं कि इसके आधार पर जैसे बताया गया है कि जो आपके अधिकार हैं, जो मूल अधिकार हैं वो राज्य के विरुद्ध जो प्राप्त हैं आप लोगों को, यानी कि जो भाग तीन में दिए गए हैं आपके, उसमें राज्य शब्द की परिभाषित करता है। मतलब ये जो परिभाषित करता है, ये ध्यान दीजिएगा कि ये जो परिभाषा है संविधान के जो अन्य अनुच्छेद हैं उनमें जो प्रयुक्त राज्य शब्द है उस पर लागू नहीं होता है ये। यानी कि राज्य शब्द जो बताया गया उसके अंदर ये जो सारी चीजें हैं, मतलब इसके अंदर जो इंक्लूड है ये चीज one two A B C D जिसके बारे में एक्सप्लेन मैं अभी करूंगा, मतलब इन चारों चीजों को मिलाने से आपका जो राज्य बनता है उसके आधार पर बताया गया है। यानी कि ये कहता है कि मूल अधिकारों से संबंधित जितने भी उपबंध हैं, the term state Has been used in different provisions concerning the fundamental rights according to it the state includes. कहता है कि मूल अधिकारों से संबंधित इतने में जितने विभिन्न उपबंध दिए गए, राज्य शब्द का प्रयोग किया गया और ये सारे के सारे आपके भाग तीन में बारह से पैंतीस में दिए गए और बारह जो है वो इसके परिभाषित के उद्देश्यों को परिभाषित करता है। यानी कि अगर ये कहता है तो इसमें देखते हैं जैसे कि पहला कहता है कि it includes government and parliament of India, यानी कि कार्यकारी और विधायी अंगों को सर, की संघीय सरकार में क्रियान्वित करने वाली सरकार, यानी कि that is executive and legislative organs of the union government, यानी कि कार्यकारी और विधायी अंग, यानी कि जो कार्यकारी और विधायी अंग यानी कि एग्जीक्यूटिव और आपकी दूसरी आपकी लेजिस्लेटिव एग्जीक्यूटिव में आपको पता है जितने भी आपके सारे बात करते हैं तो प्रेसिडेंट है, वाइस प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, सारे के सारे, और लेजिस्लेटिव की बात करते हैं इसमें लोकसभा, राज्यसभा आप कहते हैं, ये सारे के सारे जो पोर्शन है वो सारे के सारे पोर्शन आपके किसके यूनियन गवर्नमेंट यानी कि संघ के अंदर कार्य करते हैं। तो यानी कि भारत की सरकार और भारत की संसद। दूसरा कहता है government and legislature of state, वहाँ पर बात कर रहा था यूनियन की और यहाँ पर बात करता है legislature and state, that is executive and legislative organs of the state government, यानी कि राज्य सरकार के जितने भी विधायी अंग हैं उनको प्रभावित करने वाले सरकार और राज्य विधानमंडल। यहाँ पर है राज्य स्टेट के अंदर आपकी बात करी गई है राज्य विधानमंडल की, और यूनियन के बाद अंदर बात की गई आपकी पार्लियामेंट की, और वहाँ पर प्रेसिडेंट की बात की गई, और यहाँ पर दूसरे में आप किसकी बात करी है गवर्नर की। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो स्टेट का हेड होता है वो गवर्नर होता है, और जो उसका सेंटर का जो हेड होता है वो प्रेसिडेंट होता है, यानी कि पार्लियामेंट और इधर विधानमंडल। तीसरा था ऑल लोकल अथॉरिटीज, यानी कि जितनी भी स्थानीय निकाय हैं, यानी कि लोकल बॉडीज है, लोकल अथॉरिटीज है, बॉडीज है वो that is जिसमें म्यूनसिपलिटीज है, आपका पंचायत है और डिस्ट्रिक्ट बोर्ड्स है, इम्प्रूवमेंट ट्रस्ट है, ये सारे के सारे जितने भी बोर्ड है, सुधार है, नगर पालिका है, पंचायत है, जिला बोर्ड, सुधार न्याय से, इन सभी को मिला के, और उसके अलावा all other authorities that is statutory and not statutory authority, यानी कि कुछ हमारी को वो सभी संस्था, वो सभी निकाय यानी संस्थाएँ जो कि वैधानिक या गैर संवैधानिक प्राधिकरण है, जिसमें आपका एल आई सी है यानी कि लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन है, भेल है, Bharat heavy electronics limited, SAIL है, फिर गेल है, ये सारे के सारे जो हमारी गैस की एजेंसी है इनके अंदर। देखिए ये वो संस्थाएँ होती हैं हमारी जिनके लिए हमारे पार्लियामेंट में कोई लॉ पास नहीं किया जाता, मतलब स्टैचुरी नॉन स्टैचुरी बॉडी है, ये एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के द्वारा ये जो है वो बनाई जाती है। और आपको पता है मान लीजिए किसी भी को और कोई बिल पारित करना होगा, सबसे पहले जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पर देखते हैं कि वो लोकसभा में है, लोकसभा के बाद राज्यसभा में गया, राज्यसभा के जाने के बाद वो किसके पास गया, प्रेसिडेंट के पास गया, और प्रेसिडेंट अगर उस पर अपना सिग्नेचर कर देता है तो उसके आधार पर वो क्या बन जाता है, हमारा कानून बन जाता है।
इसमें यह बताया गया है कि मैं आपको कि अगर आपके अधिकारों का हनन होता है तो उसके हनन होता है तो उसके तहत आप उन अपने अधिकारों की रक्षा करने के लिए सीधे सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में अपनी अर्जी लगा सकते हो, यानी कि सीधे सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में अपनी याचिका जो है वो दायर कर सकते हो। अब यहाँ पर राज्य शब्द जो बताया गया है, वो राज्य शब्द जो बताया गया कि इन चारों चीजों को मिला के जो है वो राज्य शब्द बनता है। यानी कि आपको पता है मौलिक अधिकार दिए गए थे कि राज्य जो है अगर किसी प्रकार से आपके मौलिक अधिकार है उनका हनन करता है या उनको रोक टोक करता है तो उसके आधार पर आप सीधे के सीधे जो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट है उनमें आप चुनौती करने के लिए जा सकते हो। अब देखिए यहाँ का the state है defined in a wider sense, यहाँ पर कहता है कि इस तरह राज्य को जो विस्तृत रूप में परिभाषित किया गया है, परंतु उन इसके अंदर it include all its agency, it is the action of these agency, मतलब इसके अंदर इस शामिल इकाइयों के अंदर कार्यालयों की अदालत में तब चुनौती जा सकती है जब मूल अधिकारों का हनन होना। अगर इनमें से कोई भी आपके मूल अधिकारों का हनन करता है तो आपको अधिकार है कि आप सीधे के सीधे सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में जा सकते हो। और जिसमें सुप्रीम कोर्ट के तहत आपको जो आर्टिकल दिया गया है वो 32 के तहत, और जो हाई कोर्ट में आर्टिकल दिया गया है वो 226 के तहत आप हाई कोर्ट में अर्जी जो है वो दाखिल कर सकते हो कि अगर आपके जब आपके मौलिक अधिकार है इनका हनन होता है। और according to supreme court, supreme court के अनुसार इवन अ प्राइवेट बॉडी और agency working as an instrument of the state, यानी कि कोई भी निजी इकाई या एजेंसी जो मतलब बतौर एक संस्था के, जो बतौर राज्य की संस्था का काम कर रही हो ओ या उसके अनुसार चल रही है, वो भी उसको भी आपके आर्टिकल अकॉर्डिंग आर्टिकल ट्वेल्व के अंदर राज्य के अंदर जो है वो शामिल किया जाता है, यानी कि राज्य के अंदर जो है वो शामिल होती है, राज्य के अंदर उसको शामिल किया जाता है। अब देखिए यहाँ पर मैं आपको एक एग्जाम्पल देना चाहूँगा जिसमें हमारा एक एग्जाम्पल उठ के आया था। जैसे इसमें ये कहा गया है कि कुछ जैसे पहला है, जैसे पहले इसमें भारत सरकार और संसद के बारे में बताया गया है यहाँ पर, और दूसरा आपका राज्य सरकार के बारे में बताया गया है, तीसरा आपको सारे स्थानीय प्राधिकारी बने हैं, और नेक्स्ट अन्य प्राधिकारी बताई गई हैं। और इस अन्य प्राधिकारी के अंदर वो सारे प्राधिकारी जैसे शब्द पदावली का यूज किया गया है, इसमें वो सारे सम्मिलित किया जाते हैं कि जिनके जो अपनी शासकीय या अपनी जो संप्रभु शक्ति होती है उनके अधिकारों को शामिल करता है। अब देखिए इसमें एक हमारा जो है वो एग्जाम्पल उठ के आता है, वो ये कहता है कि जैसे स्थानीय निकाय की अगर हम बात करते हैं या फिर हमारे स्थानीय निकाय है या फिर इसके अन्य प्राधिकारी की बात करते हैं, तो लोकल अथॉरिटीज की बात करते हैं पहले थोड़ा सा। इसमें यह कहता है कि इसके अंदर जो प्राधिकर शब्द दे रखा है, यानी कि ऑल लोकल अथॉरिटीज जैसे शब्द दे रखा है, प्राधिकर शब्द दे रखा है, उसके आधार पर स्थानीय निकाय। तो उसने ये कहा है कि इसमें जिसे भी कोई विधि, उपविधि, आदेश या अधिसूचना आदि के निर्माण या जारी करने की शक्ति होती है और साथ में उसको लागू करने की शक्ति होती हो तो या फिर ऐसे कुछ अधिकारी की शक्ति प्राप्त है जो जो वो अपने आप पर डिसीज़न ले सकता है तो वो सभी सभी राज्य की परिभाषा के जो अंदर हैं उसके अंदर शामिल किए जा सके। और इसके अंदर इनको शामिल किया जाएगा। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा एक केस आया था इसी आधार पर, मोहम्मद यामिन बनाम टाउन एरिया कमेटी का एक केस आया था, जिसमें यह बताया गया था कि एक शहर था, उस मामले में जो शहर की नगर पालिका थी, यानी कि जैसे म्यूनसिपलिटीज है उसमें एक शहर की नगर पालिका थी, उसने क्या कराया गया, थोक विक्रेताओं को निश्चित दर से बिक्री कर लगा दिया था। अब जब बिक्री कर लगा दिया था तो जो थोक विक्रेता थे वो बड़े परेशान हुए। उसमें नगर पालिका को कहते हैं कि एक वो उपविधि जो उसको एक लॉ दिया गया था, कानून दिया गया था, उनके अनुसार उसको ऐसा करने का प्राधिकार प्राप्त था। और उच्चतम न्यायालय का ने नगर पालिका को अनुच्छेद 12 में प्रयुक्त राज्य शब्द के अंतर्गत माना है, जो कि इस समय मान रखा है, यानी कि उच्चतम न्यायालय ने जैसे स्टेटमेंट दे रखी है। परंतु उसने यह निर्णय दिया कि उसका जो कर लगाने का जो आदेश था वो अवैध था। क्यों? क्योंकि आर्टिकल 19 क्लोज 1 यानी कि आर्टिकल 19 1 के अनुसार 1 जे में जो दिया गया है, इसमें यह बताया गया है कि इसके अनुसार दिए गए मूल अधिकार का जो है वो अतिक्रमण करता, और मूल अधिकार का अतिक्रमण करता है क्यों? क्योंकि आपको पता है आर्टिकल 19 जो कहता है उसमें आपको छह तरीके के अधिकार जो है वो प्रोवाइड करवा रखे हैं। अब उसमें छह अधिकार के अधिकार में जैसे कि आपको बिजनेस करने का अधिकार है, कहीं भी जाने का अधिकार है, किसी भी एरिया में आपको बसने का अधिकार है, तो ये सारे के सारे जो अधिकार है उसके अंदर शामिल किए गए हैं। तो इसमें बताए थे कहीं ना कहीं जो आर्टिकल 19 क्लोज 1 जे के अनुसार है कि इसमें कहीं ना कहीं व्यक्तियों का जो अधिकार है उनका हनन किया जा रहा था। अब नेक्स्ट आता है देखिए और लोकल अथॉरिटीज की जिसके बात करते हैं, ये वाला है आपका नेक्स्ट वाला डी पॉइंट। अब इस डी पॉइंट के आधार पर इसमें बताया गया था, इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल है, आप उसका भी देख लीजिए। इसमें यह कहा गया था कि ये जो अन्य प्राधिकारी की बात करता है, इसमें जो केस आया था कि यूनिवर्सिटी ऑफ मद्रास बनाम शांताबाई का एक केस आया था, उसमें यह कहा गया था कि जो मद्रास उच्च न्यायालय ने यह निर्णय दिया है कि अन्य प्राधिकारी यानी कि अन्य लोकल बॉडी जिसे कहे जाते हैं, वो ये कहता है कि केवल प्राधिकारी सम्मिलित किए जाते हैं, यानी कि इनको भी शासकीय या संप्रभु शक्ति का प्रयोग करते हैं। और उपयुक्त परिभाषा के अनुसार ये कहता है कि प्राकृतिक विधिक व्यक्ति वैसे होते हैं जो विश्वविद्यालय या कंपनी, कंपनी है, इस पदावली के अंदर राज्य शब्द नहीं माने जा सकते, क्योंकि राज्य शब्द, परंतु उच्चतम न्यायालय ने जो एक केस आया था उजमा बाई उत्तर प्रदेश के मामले में, ये मानने से स्वीकार कर दिया था कि जब इन लोगों को पूरी तरीके से अथॉरिटी प्रोवाइड की रखी है और इनको अनुच्छेद 12 के अंदर शामिल किया गया तो ये सारे के सारे जो है वो राज्य के अंदर आते हो और इसी प्रकार इनको राज्य की परिभाषा के अंदर शामिल किया गया था। अगर ये व्यक्ति का किसी प्रकार से उनके मूल अधिकारों का हनन करते हैं तो इनके ऊपर भी कार्रवाई की जा सकती है। नेक्स्ट आता है हमारा law inconsistent with fundamental rights, यानी कि ये बात करता है कि मूल अधिकारों से असंगत विधियां। अब मूल अधिकारों से असंगत विधियां हैं, सबसे पहले हम इसके बारे में पढ़ेंगे। जैसे कि ये मूल अधिकारों से असंगत विधियां के बारे में बात कर रहा है कि इसमें बताया गया है कि उनका अल्पीकरण करने वाली थी। अब देखिए यहाँ पर देखिए कि इसमें जो आर्टिकल 13 है, आर्टिकल 13 है वो ये कहता है कि डॉक्ट्राइन ऑफ जुडिशियल रिव्यू, यानी कि आपके जो न्यायिक समीक्षा है उसके जो सिद्धांत है वो बताता है कि इसके अंदर बताता है कि all law that are inconsistent और in derogation of any fundamental shall be void, यानी कि अनुच्छेद तेरह घोषित करता है कि मूल अधिकारों से असंगत या उन पर कर, अल्पीकरण करने वाली जो विधियां हैं वो शून्य होंगी। और यह जो शक्ति है, दूसरे शब्दों में अगर कहा जाए तो ये जो समीक्षा है वो न्याय योग्य और this power has to configured on the Supreme Court article 32 and high court article 226। और यह जो शक्ति उच्चतम न्यायालय को अनुच्छेद 32 और उच्चतम न्यायालय को अनुच्छेद 226 को प्राप्त है और जो किसी भी विधि को मूल अधिकारों को उल्लंघन आदि पर गैर संवैधानिक या अवैध घोषित कर सकती है। देखिए इसको मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करना चाहूंगा। सबसे पहले इसमें बात की गई है कि मूल अधिकारों से असंगत विधियां, यानी कि अगर इसके अंदर देखिए एक वर्ड दिया गया है लॉ वर्ड, यानी कि एक वर्ड दिया गया है लॉ, यानी कि कोई भी ऐसा कानून, कोई भी ऐसा कानून जो संविधान के अनुसार ना हो, यानी कि कोई भी ऐसा कानून जो संविधान के अनुसार ना हो या संविधान के अनुसार ना बनाया गया, उस कानून को अमान्य घोषित कर दिया जाएगा, उसको नल एंड वॉइड कर दिया जाएगा, उसको किसी प्रकार से मान्यता नहीं दी जाएगी। यानी कि अगर वो संविधान के अकॉर्डिंग नहीं बनता है, संविधान के नियमों के अनुसार नहीं बनता है, तो वो कानून कानून नहीं रहेगा। जैसे भी आपको पता है कोई भी आता है कानून बनाने के लिए, मान लीजिए कोई बिल आता है, वो जैसे कि मैंने आपको बताया लोकसभा में आता है, उसके बाद फिर आपका राज्यसभा में जाता है और राज्यसभा में जाने के बाद फिर वो प्रेसिडेंट के पास जाता है और प्रेसिडेंट के पास जाने, जैसे वो प्रेसिडेंट या गवर्नर के पास आता है, वो अगर उस पर सिग्नेचर कर देते हैं तो वो क्या बन जाता है, एक कानून बन जाता है। परंतु अगर ऐसा कानून जो संविधान को क्षति पहुंचाता है या और दूसरों को क्षति पहुंचाता है, तो इस आधार पर बनाया गया कानून को बिल्कुल तरीके से उसको शून्य घोषित कर दिया जाएगा।
अब देखिए इसके अंदर ही बता दो, और जो अधिकार दे रखे हैं इसमें सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को दे रखे हैं। सुप्रीम कोर्ट को दे रखा है अनुच्छेद 32 के तहत और हाई कोर्ट को दे रखा है आर्टिकल 226 के तहत, जैसा कि मैंने अभी आप लोगों से थोड़ा जिक्र करा था। अब देखिए इसमें जो अकॉर्डिंग to आर्टिकल 30 इसमें लॉ शब्द है जो, यानी कि कानून जो शब्द है या विधि जो शब्द है उसको एक्सप्लेन किया गया है कि ये क्या है। अब इसमें देखिए ये क्या बता रहा है, इसका जो वर्ड बता रहा है वो ये कहता है कि स्थानीय विधियां यानी कि परमानेंट लॉज, यानी कि जो स्थानीय विधियां हैं इनेक्टेड बाय द पार्लियामेंट, जो जो इनेक्टेड की जाएंगी पार्लियामेंट के द्वारा जो है वो लागू की जाएंगी, और स्टेट लेजिस्लेटिव यानी कि वह सब स्थायी विधियां जो संसद या राज्य विधानमंडल द्वारा पारित की जाएगी। वो कहता है कि अगर वो पार्लियामेंट के द्वारा या विधानमंडल के द्वारा पारित की जाएंगी तो ही वही विधियां की जाएंगी, वही कानूनी मान्यता प्राप्त होगी, ना तो कोई ऐसी विधि नहीं होंगी जो उनके द्वारा पारित नहीं होंगी। और आपको पता है जब वो विधानमंडल होगा या फिर आपका विधानसभा और विधान परिषद और उसके बाद फिर गवर्नर के सिग्नेचर, तो वो कानून बनेगा। और पार्लियामेंट के अंदर अगर बात करते हैं सेंटर के अंदर तो लोकसभा, फिर राज्यसभा, फिर प्रेसिडेंट के सिग्नेचर के बाद। फिर नेक्स्ट आता है temporary laws like ordinance issue by the president of the state governors. कहने का मतलब वो अस्थायी विधियां जैसे राज्यपाल या राष्ट्रपति द्वारा जारी अध्यादेश। आपको पता है राष्ट्रपति और राष्ट्रपति द्वारा जारी जो अध्यादेश जारी किया जाता है, जिसमें अध्यादेश जारी करने की जो शक्ति है वो राष्ट्रपति को प्रोवाइड की गई है, जिसके आधार पर वो अध्यादेश जारी कर सकता है। और अध्यादेश जारी करने के आधार पर जब भी कर जाते है तो लोकसभा या राज्यसभा का कोई एक सत्र ना चल रहा हो। और इसमें जैसे कहते हैं कि जो संसद का जो विश्राम काल होता है, यानी कि एक अगर जो हमारा हाउस है वो कार्य नहीं करता है तो उसके आधार पर राष्ट्रपति की जो अध्यादेश जारी करने की शक्ति होती है अकॉर्डिंग to आर्टिकल 123, यानी कि अनुच्छेद 123 के अनुसार, अनुच्छेद 123 के अनुसार राष्ट्रपति की जो है वो अध्यादेश को जो पारित करने की शक्ति यहाँ पर प्रोवाइड की गई है। और उसी आधार पर आगे बात करते हैं। नेक्स्ट कहता है कि statutory instrument in the nature of delegated legation, यानी कि जो हमारे प्रत्यायोजित विधान है, यानी कार्यपालक विधान के प्रवृत्ति के संवैधानिक साधन, जैसे इसमें पास करता है ऑर्डर, जैसे लाइक ऑर्डर, फिर बाय लॉ, फिर रूल, रेगुलेशन एंड नोटिफिकेशन। कहने का मतलब है कि जो उनकी प्रकृति में संवैधानिक साधन के अनुसार चाहे वो अध्यादेश पारित करता है, आदेश पारित करता है, कोई उपविधि, नियम, विनियम या अधिसूचना है जिनको जारी किया जाता है। नेक्स्ट आता है विधि के गैर विधायी सोर्स।
विधि के गैर विधायी सोर्स यानी कि non litigation source of law, that is custom और usage having the force of law, यानी कि विधि का बल रखने वाली रूढ़ या प्रथा, यानी कि जो हमारे कानून बनाए जाते हैं उनका जो बल है, मतलब उनका जो मेन कार्य है, उनका जो विधि का बल की बात करते हैं कि वो जो लॉ है उसको मजबूत करने वाली जो रूढ़ी या प्रथा है उसके आधार पर कर दिया जाता है। आगे बात करता है कि इसमें ये कहता है कि it is not only a legislative but any of the above can be challenge in the court as violating in the fundamental rights and can be declared void. वो कहता है कि न केवल विधान बल्कि उपरोक्त में से किसी को भी अदालत में मूल अधिकारों के हनन पर चुनौती दी जा सकती। अगर मूल अधिकारों का हनन करता है, कानून के अनुसार अगर मूल अधिकारों का हनन करता है तो किसी भी न केवल विधान के आधार पर बल्कि किसी को भी अदालत में मूल अधिकारों के आधार पर चुनौती दी सकती। किसी के खिलाफ भी, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट में हो चाहे वो राज्य हाई कोर्ट में हो, उन दोनों में किसी के खिलाफ भी जो केस है वो फाइल किया जाता है, केस दायर किया जा सकता है और उसके आधार पर उस पर कार्यवाही की जाएगी अगर उसके मूल अधिकारों का हनन होता है। अब इसी आधार पर देखिए, इसमें जैसे कि बात किया गया था, उसमें यह बताया गया है कि जो आपका जो आर्टिकल 13 है, ये ये आपको जो मूल अधिकार है उसका आधार स्तंभ है। सबसे पहले बात यह है कि जो मूल अधिकार है वो इसका आधार स्तंभ है और यह जो न्यायालयों को वह शक्ति प्रदान करता है जिसके आधार पर मूल आ, मूल अधिकारों से असंगत विधियों को अवैध घोषित किया करते हैं। और यह जो दिया गया है यह उच्चतम न्यायालय को नागरिकों के मूल अधिकारों का जो है वो <clears throat> सॉरी, ये नागरिकों को जो मूल अधिकारों का प्रहरी बना देता है, यानी कि उनका एक रक्षक बना देता है। आर्टिकल 13 मूल अधिकारों का प्रहरी बना देता है, ध्यान रखना आर्टिकल 13 की बात कर रहे हैं। और न्यायालयों को यह शक्ति दी गई कि इसमें जो न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति कहते हैं, और न्याय पुनरावलोकन की शक्ति का इतिहास आपको पता है बड़ा ही रोचक रहा है। जैसे हम बात करते हैं कि इसमें न्यायिक पुनरावलोकन की जैसे बात करते हैं, जुडिशियल रिव्यू की बात करते हैं, अब इसमें बताया गया आप लोगों को कि इसमें जैसे बताया गया, मैंने स्टार्टिंग में बताया था आपको कि आर्टिकल 32 और आर्टिकल 226 के तहत इसको पुनरावलोकन की शक्ति प्रदान करता है। और ये शक्ति है कि इसमें अधीन उच्चतम न्यायालय उच्च न्यायालय विधानमंडल द्वारा पारित किसी भी अधिनियम को इसके तहत असंवैधानिक घोषित कर सकते हैं। और इस आधार पर जो संविधान के अंदर दिए गए हैं कुछ बातें जो है वो बताई गई थी, जिसमें अंदर कुछ केसेस भी आपके आए थे, जैसे न्यायिक पुनरावलोकन का अर्थ आया था, प्रोफेसर कार्विन के अनुसार आया था, उन्होंने ये कहा था कि न्यायिक जो पुनरावलोकन की शक्ति है वो न्यायालयों की वह शक्ति है जिसके अंतर्गत वो विधानमंडल द्वारा पारित अधिनियमों की संवैधानिकता की जांच करते हैं, यानी कि वह किसी भी विधि को परिवर्तित करने से इनकार करते हैं, यानी कि इनकी जांच पड़ताल की जाए तो उसके आधार पर केस फाइल किया जाता है। अब देखिए कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट क्या हुआ था कि आर्टिकल 13 ने डिक्लेयर करा था constitution amendment is not a law, कि ये जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट है ये एक कानून नहीं है।
कि इस तरह अनुच्छेद घोषित करता है कि जो संविधान संशोधन है वो कोई विधि नहीं है और इसलिए उसे चुनौती जो है वो नहीं दे सकती। It can not be challenge. It was the position till twenty fourth April 1973 और इसके आधार पर जिस तरीके से इन्होंने जो पोजीशन रखी थी 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर को रखी। परंतु यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का एक केस आया था, केशवानंद भारती केस 1973, जैसे कि मैंने आप लोगों को लास्ट वीडियो में कई बार इसके बारे में जिक्र करा था। ये जो केशवानंद भारती वाला केस था इसमें बताया गया था कि मूल अधिकारों के हनन के आधार पर संविधान संशोधन को चुनौती दी जा सकती है। अगर मूल अधिकारों का हनन होता है तो उसके आधार पर संविधान संशोधन को चुनौती दी जा सकती है और यदि वह संविधान के मूल ढांचे के खिलाफ हो तो उसे अवैध घोषित किया जा सकता है। कहने का मतलब है यहाँ पर अगर बेसिक स्ट्रक्चर, यहाँ पर बेसिक स्ट्रक्चर की बात की गई है कि मूल अधिकार जो हमारा संशोधन की प्रक्रिया है, अगर वो हमारे जो बेसिक ढांचा है इसको अगर छेड़ता है तो उस, उसको अवैध भी घोषित कर सकते हैं, यानी कि हमारे उसमें संशोधन कर सकता है परंतु बिना मूल अधिकार को, वो सॉरी, उसके बेसिक स्ट्रक्चर को छेड़ बिना। और बेसिक स्ट्रक्चर में जैसे हमने बताया कि इसके अंदर सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है, यानी कि संविधान है जो सबसे बड़ा है, डेमोक्रेटिक की बात करती है, रिपब्लिक की बात करती है, सेक्युलर है भारत, इसके अंदर distribution of the power of executive, legislative, judiciary की बात करी थी, इंटीग्रिटी एंड यूनिटी की बात करी थी, यानी कि इसके बेसिक स्ट्रक्चर को छुए बिना आप इसमें चेंज कर सकते हो, इसके बेसिक स्ट्रक्चर को छूने का आप लोगों को अधिकार नहीं दिया गया। और जैसे कि जैसे इसमें जो हमारे केशवानंद भारती केरल राज्य वाला केस था, इसमें जो हमारे न्यायाधीश न्यायाधीश या न्यायाधिपति रहे थे श्री खन्ना जी, उन्होंने इस विषय में भी ये बात करी थी कि ये जो है कि जो फेडरल पद्धति है जहाँ पर ये विधायी शक्तियों का केंद्रीय विधानमंडल और राज्य विधानमंडल में बंटवारा हो तो और ऐसे विवादों को निपटाने के लिए एक विधानमंडल ने दूसरे विधायी के क्षेत्र में आक्रमण किया है। तो ये सारी की सारी बातें इसके अंदर डाली गई थी। परंतु इसके अंदर सबसे बड़ी ध्यान देने वाली बात यह है कि इसके अंदर जो ध्यान दिया गया है वो किसके आधार पर दिया गया है, जुडिशियल रिव्यू, यानी कि न्यायिक पुनरावलोकन। और ये न्यायिक पुनरावलोकन जो है विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका जो शक्तियों हैं उनके प्रयोग पर नियंत्रण करने की शक्ति है। और इसके आधार पर जब ये सीमित सरकार की शक्ति है, इसमें भी जो सिद्धांत के आधार पर इसमें भी जो लॉ होता है, विधि होती है, दो दो प्रकार की होती है, एक होती है साधारण विधि और दूसरी होती है सर्वोच्च विधि। और सर्वोच्च विधि के आधार पर आपको जैसे मैंने बताया वो होती है आपका कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि संविधान। क्यों? क्योंकि सुप्रीमेसी किसकी बात की गई है, संविधान की। और बेसिक स्ट्रक्चर में भी बताया गया है कि जो संविधान है वो क्या है, सुप्रीमेसी है, और यानी कि संविधान ही जो है वो सर्वोच्च है। और देश के जितने भी सर्वोच्च विधि सभी विधियों का आधार और सोर्स होती है, यानी कि संविधान है वो, और इसका कोई अलग उल्लंघन और अतिक्रमण करता है तो वो सारे के सारे आप अवैधानिक मानी जाएंगी और इसी आधार पर ये कार्य किया जाए।
नेक्स्ट आता है राइट to इक्वलिटी, जैसे कि हम बात कर रहे थे कि समता का अधिकार, आर्टिकल 14 to 18, यानी कि समता के अधिकार की बात करता है 14 से लेकर 18 तक में। इसमें देखिए बात करी गई है आर्टिकल 14 इक्वलिटी बिफोर लॉ और एंड इक्वल प्रोटेक्शन ऑन लॉ, विधि के समक्ष समता और विधियों के समान संरक्षण। दूसरा आता है आर्टिकल 15, जिसके अंदर बताया है कि आपको किसी भी प्रकार से prohibition of discrimination on grounds only on religion, race, caste, sex और प्लेस ऑफ बर्थ, यानी किसी भी व्यक्ति से जो है धर्म, जाति, मूल वंश के आधार पर किसी प्रकार से उसे भेदभाव नहीं किया जाएगा। नेक्स्ट आता है आर्टिकल 16 equality of opportunity in matter of public employment, यानी कि लोक नियोजन के विषय में अवसर की समता। नेक्स्ट आता है, इनको आगे एक्सप्लेन करेंगे डिटेल में। नेक्स्ट आता है abolition of untouchability and prohibition of its practice, यानी कि अस्पृश्यता का अंत की बात करता है, यानी कि एबोल्यूशन ऑफ अनटचेबिलिटी। और नेक्स्ट कहता है कि आर्टिकल्स 18 कहता है कि एबोल्यूशन ऑफ टाइटल्स, जिसमें बताया गया military and academic discrimination how ever the exempted, ये सारे के सारे इसके अंदर बात करता है। अब देखिए सबसे पहले बात करते हैं हम आर्टिकल 14, जो कि हमारा अनुच्छेद 14 है, जिसके अंदर बात की गई है समता का, समानता का अधिकार, और उसके अंदर आर्टिकल 14 कहता है कि इक्वलिटी बिफोर लॉ और equal protection of law. Equality before law, विधि के समक्ष समता, और दूसरा वर्ड है आपका इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ, यानी कि विधि के समान संरक्षण। देखिए ये दोनों जो चीजें हैं वो दोनों अलग-अलग हैं और इन दोनों को अलग-अलग समझना है और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इन दोनों को समझने की थोड़ा ध्यान से कोशिश करना, क्यों? क्योंकि इसके अंदर से हमेशा क्वेश्चन एक बनता है, पूछा जाता है। अब देखिए यहाँ कहता है कि अकॉर्डिंग to आर्टिकल 14, आर्टिकल 14 के अनुसार ये कहा गया है कि the state shall not deny to any person equality before the law और the equal protection of the law within the territory of India, यानी कि जो राज्य है वो भारत के राज्य क्षेत्र में किसी भी व्यक्ति को विधि के समक्ष क्षमता या विधियों के समान संरक्षण से वंचित नहीं करेगा। यहां पर बात की गई है कि टेरिटरी ऑफ इंडिया, ध्यान देने वाली बात है, टेरिटरी ऑफ इंडिया, इसमें यह नहीं कहा है कि यूनियन टेरिटरी ऑफ इंडिया। अगर वो यूनियन टेरिटरी कहता है तो उसके अंदर संघ शासित प्रदेश आते, और यहां पर बात कर रहा है वो टेरिटरी ऑफ इंडिया, यानी कि इसके अंदर states and UT, states and UTs दोनों की दोनों शामिल है। अगर मान लीजिए कल को हमारा पाकिस्तान, वो सॉरी चाइना के साथ हमारा युद्ध होता है और उसको अगर हम अपने एरिया में मिला लेते हैं तो वो हमारा क्या हो जाएगा, यूटीज के अंदर शामिल, यानी कि वो भी हमारे टेरिटरी के अंदर शामिल कर लिया जाएगा, जो कि ऐसा जब युद्ध होगा तो देखा जाएगा, परंतु अभी बात नहीं करते हैं हम। तो हम एक एग्जाम्पल के तौर पर बताया है कि इस तरीके से हम उसको शामिल कर लिया जाएगा। अब देखिए यहाँ पर मैं हम तो इसको थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन करना चाहूँगा आपको डिटेल में, उसका आगे मैं थोड़ा सा चलूंगा। यहाँ पर देखिए बताया गया है कि ये जो अनुच्छेद चौदह है, ये जो है भारत राज्य क्षेत्र में किसी भी व्यक्ति को विधि के समक्ष क्षमता और विधियों के समान संरक्षण से राज्य द्वारा वंचित नहीं किया जाएगा। मतलब कि अगर वो कोई व्यक्ति है तो उसको राज्य द्वारा वंचित नहीं किया जाएगा। इसमें दो वाक्यांश दे रखे हैं, जैसे इक्वलिटी बिफोर लॉ और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ। अब यहाँ पर देखिए थोड़ा सा आगे इसमें देखिए कि the word person includes legal person, statutory corporation, company, registered society और any type of legal person. यानी कि ये कहता है कि इसमें व्यक्ति चाहे कोई नागरिक हो या विदेशी, यह अधिकार सब पर लागू होता। और इसके अतिरिक्त व्यक्ति शब्द ने विधिक व्यक्ति यानी कि संवैधानिक निकाम, ठीक है, कंपनियां, पंजीकृत समितियां या किसी भी अन्य तरीके के जो विधिक व्यक्ति होते हैं वो सभी के सभी को सम्मिलित किया जा सकता है, चाहे as well all person whether citizen और फॉरेनर, चाहे वो नागरिक हो चाहे वो विदेशी व्यक्ति, इन सभी को इसके अंदर शामिल किया जाएगा। The concept of equality before law is of Britain origin, यानी कि जो इक्वलिटी बिफोर लॉ है ये हमारा जो लिया गया है वो ब्रिटेन से लिया गया है, ठीक है ना। अब यहां पर देखिए equal protection of law, equal protection of law has been taken from the American constitution. दोनों चीजें ध्यान रखने वाली है, एक ब्रिटेन से लिया गया है, एक अमेरिका से लिया गया है, और आपके संविधान के अंदर इन दोनों को ही शामिल किया गया है। ये नहीं है कि एक लिया गया, आपके संविधान के अंदर इन दोनों को शामिल किया गया है। एक लिया गया आपका ब्रिटिश से और दूसरा लिया गया आपका अमेरिका से। अब देखिए इसको थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिएगा डिटेल में। ये कहता है कि इसमें दो वर्ड यूज किए गए, एक विधि के समक्ष क्षमता और दूसरा विधि के समान संरक्षण। यानी कि ये जो विधि के समक्ष क्षमता है ये जितने भी आपके जितने भी लिखित संविधान है सभी में पाया जाता है, जो इसको नागरिकों का मूल अधिकार प्रदान करते हैं। और सबसे बड़ी बात देखिए, मैंने आप लोगों को एक, अ, संयुक्त राष्ट्र संघ के घोषणा पत्र के बारे में डिस्कस करा था, जिसको मैंने बताया तो 1948 में बना था। उसमें घोषणा पत्र का जो आर्टिकल 7 है उसमें इन दोनों वाक्यों को डाला गया है, और ये दोनों वाक्यों को डाला गया है। इसमें यह कहा गया है कि विधि के समक्ष सभी समान है और उसमें किसी भी विनय विभेद के सभी जो विधि के संरक्षण के अधिकारी है। और ये जो वर्ड है आपका ब्रिटिश से लिया गया है, और जिसके आधार पर हमारे जो एक पर्सन है, आगे डिस्कस करूंगा उनके बारे में, जिनको प्रोफेसर डायसी कहा जाता है, उनके अनुसार जो विधि शासन है वो इसकी बात करते हैं। अब विधि शासन इसकी बात करते हैं, देखिए आपको पता है इन दोनों वर्डों में जो समानता है वो क्या है? यहाँ पर दोनों वर्डों में दे रखा है इक्वलिटी बिफोर लॉ और यहाँ पर भी दे रखा है इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ, यानी कि दोनों के अंदर ही हमारा बात करी गई है जो समानता की बात करी गई। और समानता की बात की गई कि जहाँ तक, जहाँ तक कि इसके अर्थ का प्रश्न निकलता है उसमें दोनों में कुछ अंतर ये है कि जो आपका विधि के समक्ष क्षमता है, विधि के जो समक्ष क्षमता है ये आपका नेगेटिव इम्पैक्ट डालता है, ये आपका नेगेटिव इम्पैक्ट डालता है। और जो आपका इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ है ये आपका पॉजिटिव इम्पैक्ट डालता है, यानी कि ये सकारात्मक और वो जो है वो नकारात्मक। अब सकारात्मक और नकारात्मक कैसे हैं उसको देखिए। ये कहता है कि जब हमारी बात हुई थी इन दोनों का जो अधिकार है वो दोनों की बात करती है कि समान व्यवहार लाना है, यानी कि इन दोनों का जो अधिकार है वो समान व्यवहार लाना और समान कानूनों को लागू करना है। और जब समान कानूनों को लागू करना है तो विधि के समक्ष जो हमारे एक पर्सन थे जिसमें ये केस उठ के आया था और दोनों का ही कार्य मेन जो काम है वो है समान न्याय की स्थापना। इसमें हमारा केस उठ के आया था स्टेट ऑफ वेस्ट बंगाल बनाम अनवर अली सरकार के मामले में उठ के आया था कि जो कि हमारे मुख्य न्यायाधीश थे पतंजलि शास्त्री, उन्होंने ये कहा था कि विधि का जो समान संरक्षण है विधि के समक्ष क्षमता का ही उप सिद्धांत है। विधि का जो समान संरक्षण है, इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ है, ये विधि के समक्ष इक्वलिटी बिफोर लॉ का ही एक उप सिद्धांत है। और इसमें यह कल्पना करना बिल्कुल करना बहुत ही ज़्यादा कठिन है कि विधि के समान संरक्षण अधिकार को हम इंतजार करके विधि के समक्ष क्षमता के अधिकार को कायम रखा जा सकता है। यानी कि ये दोनों जो है वो एक दूसरे से पूरा का दोनों पदवाली का एक ही सिद्धांत है और इन दोनों वाक्यों में अंतर कहने को कहते अंतर कर सकते हैं, परंतु इन दोनों में किसी भी प्रकार का कोई भी अंतर नहीं है। अगर कहा जाए तो समान परिस्थिति वाले व्यक्ति के समान विधि होनी चाहिए और असमान स्थिति के विधि असमान स्थिति होनी चाहिए। ये कौन कहता है? इक्वलिटी बिफोर लॉ, यानी कि विधि के समक्ष क्षमता का तात्पर्य यह कहता है कि समान परिस्थिति वाले व्यक्ति के भी समान विधि होनी चाहिए और समान रूप से लागू हो जाए और इस तरह व्यक्तियों के साथ एक तरीके का व्यवहार करना चाहिए। समान कार्य के लिए किसी पर मुकदमा दायर करने या किसी मुकदमा दायर किए जाने पर अभियोजन चलना से पहले उसके अधिकार है पूर्ण आयु के सभी व्यक्तियों को समान रूप से दिया जाना चाहिए। अब देखिए इसमें मैं आप लोगों को एक थोड़ा सा एग्जाम्पल बताना चाहूंगा। इसमें देखिए एक छोटा सा जिसके इसके अंदर कुछ बातें हैं वो देख लीजिए। ये बता रहा है कि विधि के समक्ष जो क्षमता है उसका विचार जो है ब्रिटिश से लिया गया है और विधि के समान संरक्षण वो वहां से लिया गया अमेरिका से। पहले इसको देखिए, इसके अंदर कुछ पॉइंट शामिल किए गए थे। इसमें सबसे पहले बात जो करता है पॉइंट्स की, ये कहता है कि the absence of any special privilege, sorry, ये कहता है कि किसी व्यक्ति के पक्ष में जो विशिष्ट विशेषाधिकार होते हैं उनकी अनुपस्थिति होती है। विशिष्ट विशेषाधिकार, यानी कि कोई एक व्यक्ति है उसको कुछ ज्यादा अधिकार प्राप्त कर रखे हैं और एक व्यक्ति है जिसको कम अधिकार दे रखे हैं, परंतु इसकी नजरों में किसी भी व्यक्ति को कोई अधिकार, इसकी नजरों में सभी व्यक्ति समान है। मान लीजिए आप मार्केट जाते हो, एग्जाम्पल के तौर पर सब्जी मंडी जाते हो, गर्मी का मौसम है तो एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, अ, कोई भी आइसक्रीम का। मान लीजिए आप आइसक्रीम लेने के लिए जाते हो, एक नॉर्मल बंदा, आप यहाँ पर आइसक्रीम लेने के लिए गए, वहाँ पर कुछ देर आने के बाद हमारे जो डीएम साहब है वो आइसक्रीम लेने के लिए, फिर वहाँ पर पहुँचने के बाद हमारे जो क्या नाम है एक डॉक्टर साहब है वो आइसक्रीम लेने के लिए गए। देखिए ये जो आइसक्रीम का रेट था उसने कहा था कि आइसक्रीम जो वहाँ पर दे रही है वो पाँच सौ रुपये का पैकेट दिया जा रहा है, यानी कि एक पाँच किलो का पैकेट है वो पाँच सौ रुपये का दिया जा रहा है। अब यहाँ पर आप एक लेने गए सामान्य व्यक्ति, एक आपके डीएम साहब लेने के लिए गए वो एक अधिकारी हैं, और एक डॉक्टर साहब लेने के लिए गए। तो ये तीनों व्यक्ति एक अलग अलग है, तीनों का प्रोफेशन अलग है, तीनों के अधिकार भी अलग है, परंतु उस आइसक्रीम वाले की दुकान पर जाने के बाद इन सभी के जो विशेष अधिकार हैं उनकी अनुपस्थिति रहती है, यानी कि किसी प्रकार से आप अधिकार का वहां पर उपयोग नहीं कर सकते, उसके लिए सभी व्यक्ति समान है। तो वो ये कहता है कि in the absence of spiritual in the favour of any person, यानी कि किसी व्यक्ति के पक्ष में विशिष्ट जो विशेषाधिकार है उनकी अनुपस्थिति है। दूसरा कहता है कि साधारण विधि या साधारण विधि न्यायालय के तहत सभी व्यक्तियों के लिए समान अधिकार, यानी कि कोई भी व्यक्ति है अगर किसी कानून के समक्ष बात करता है तो उसके लिए समान अधिकार की बात करता है, और समान अधिकार के बात करने का मतलब है उसको किसी प्रकार से कोई भेदभाव उसमें नहीं किया जाएगा। तीसरा आता है कि नो पर्सन, कोई भी व्यक्ति वेदर रिच और पुअर, हाई और low, official non official is the above the law, यानी कि कोई भी व्यक्ति है चाहे वो अमीर है गरीब है, ऊंचा नीचा, अधिकारी है गैर अधिकारी है, सभी के सभी विधि से ऊपर नहीं है, यानी कि कानून से ऊपर नहीं है, सभी के सभी कानून के दायरे में आते हैं। जैसे अब एक एग्जाम्पल के तौर पर मैं आप लोगों को बता दूं, जैसे हम टैक्स की बात करते हैं, अब टैक्स की बात करने के आधार पर जैसे ले कहते हैं कि आपको पता है गवर्नमेंट आपको टैक्स वसूलती है, उसमें एक आपको इनकम टैक्स स्लैब की एक इनकम टैक्स स्लैब देती है, एक चार्ट देती है जिसमें बताया गया कि इतने से लेकर इतनी इनकम से लेकर इतने, जितनी भी इनकम, मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पर ले लेते हैं कि जीरो से लेकर अगर दो लाख तक की इनकम है तो आपको दस परसेंट, दो लाख से पाँच लाख तक की है तो आपको बीस परसेंट। कहने का मतलब उसमें जो व्यक्ति जितना कमा रहा है उसके आधार पर उनसे टैक्स वसूला जा रहा है, यानी कि चाहे उसकी इनकम दो लाख एक रुपया है तो भी दस परसेंट पड़ेगा, चाहे उसकी इनकम पांच लाख रुपए है तो भी वो इनकम भरेगा, यानी कि इसमें इनडायरेक्ट टैक्स वसूला जा रहा है, यानी कि उसके लिए जो विशेषाधिकार की बात करता है कि वो अनुपस्थिति होती है उसके लिए सभी व्यक्ति उसके नजरों में क्या है, समान है।
अब बात करता है इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ़ लॉ, यानी कि कानून के समान से। ये जो है आपके अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है। मैं आपको पहले बार बार बता रहा हूँ कि ध्यान रखना, इक्वलिटी बिफोर लॉ ब्रिटेन और equal protection of law American constitution. यहाँ बात करता है the equality of treatment under equal circumstances. ये कहता है कि विधियों द्वारा जितने भी प्रदत्त विशेष अधिकार हैं both in the privilege conferred and liabilities imposed by the law, यानी कि जितने भी विशेष अधिकार और अध्यारोपित दायित्व दोनों में समान स्थितियों के अंतर्गत व्यवहार जो है वो समान किया जाएगा। एग्जाम्पल के तौर पर भी समझाता हूँ आगे। The similar application of the same law to all person who are similarly situated, यानी कि बिना भेदभाव समान विधि के अंतर्गत सभी व्यक्तियों के लिए समान नियम है। और तीसरा to like the be treated like without any discrimination, और बिना भेदभाव के समान व्यवहार किया जाएगा। और ये कहता है कि इसी आधार पर पहले वाला जो है वो नेगेटिव और ये वाला जो है पॉजिटिव एटीट्यूड दिखाता है। जबकि ध्यान देने वाले कि दोनों का जो मेन उद्देश्य है वो अवसर और न्याय की समानता है, यानी कि उद्देश्य जो है विधि, अवसर और न्याय की समानता है। एग्जाम्पल के तौर पर समझते हैं, मान लीजिए एक प्लेग्राउंड है, ठीक है। अब प्लेग्राउंड है, यहाँ पर इस तरीके से बनाया गया है और एक इस तरीके से जैसे यहाँ है वो बनाया गया है। तीन व्यक्ति है, एक को यहाँ से दौड़ना है, दूसरे को यहाँ से दौड़ना है और तीसरे को यहाँ से दौड़ना है। जब वो तीनों दौड़ेंगे तो पहले वाले को जो चक्कर लगाने में जो टाइम लगेगा बहुत ही कम लगेगा, दूसरे वाले को उससे ज्यादा लगेगा और तीसरे वाले को उससे ज्यादा लगेगा। यानी कि अगर इसमें बात करते हैं विनर की बात करते हैं तो इसमें ए है जो वो विनर रहेगा। परंतु आप लोगों ने देखा होगा जब रेस वगैरह होती है इसमें, तो जब उसके आधार पर इनके रेस को शामिल किया जाता है तो उसके आधार पर एक व्यक्ति मान लीजिए जो पहला व्यक्ति है वो जैसे इस तरीके से करते हैं, यहाँ पर दोबारा बनाते हैं, पहला व्यक्ति है वो यहाँ पर खड़ा है उसको जल्दी लगेगा, दूसरे व्यक्ति को उसी आधार पर उससे आगे खड़ा किया जाता है और तीसरे व्यक्ति को उससे आगे खड़ा किया जाता है तीसरी लाइन पे। यानी कि इन तीनों का जो डिस्टेंस है वो कवर हो जाए एक टाइम पीरियड के अकॉर्डिंग, यानी कि उसको भी ज्यादा भागना पड़े और उसके आधार पर टाइम कवर हो। तो ये कहता है कि यहाँ पर किसी भी व्यक्ति से किसी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाएगा। और यहाँ पर जैसे बात करते हैं कि टैक्स टैक्स की बात करते हैं, डायरेक्ट टैक्स की, जैसे डायरेक्ट टैक्स आप लोगों से वसूला जाता है कि यहाँ पर गवर्नमेंट ने कह दिया कि इतनी इनकम जिसकी है उससे इस तरीके का टैक्स जो है वसूला जाएगा। चाहे आप कोई सामान खरीदे जाओ, चाहे कैसे भी कुछ भी परचेजिंग करने के लिए जाते हो, तो चाहे कोई भी व्यक्ति परचेज करता है तो उसके आधार पर इतना ये सामान इतने का और इतने गवर्नमेंट के द्वारा इतना टैक्स लिया जाएगा, उसमें किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। अब देखिए इसमें जो उच्चतम न्यायालय ने जो इसके आधार पर एक विशेषता व्यवस्था दी थी कि जिसमें समान और असमान के बीच अलग अलग व्यवहार होता है और अनुच्छेद जो चौदह है वो चौदह है वो लागू नहीं होता है, परंतु कहीं ना कहीं जो अनुच्छेद चौदह है वो इसकी विधि को अस्वीकृत प्रदान करता है। तो इसके आधार पर दिया गया था कि इसमें जो है वो वर्गीकरण है वो बनावटी के आधार पर नहीं होना चाहिए। अब देखिए, इसमें यहाँ पर बात करी गई थी रूल ऑफ लॉ की, यानी कि विधि के शासन की। जैसे कि मैंने अभी आप लोगों को थोड़ी देर पहले हमारे एक पर्सन थे प्रोफेसर डाइसी, जिनके बारे में बताया था कि इन्होंने कंसेप्ट दिया था इक्वलिटी बिफोर लॉ, यानी कि ये जो हमारे ब्रिटिश न्यायवादी थे, ब्रिटिश जूरिस्ट थे, इन्होंने एक एवी डाइसी, इन्होंने कहा था कि विधि के समक्ष क्षमता का जो विचार है वो विधि का शासन सिद्धांत का मूल तत्व है, यानी कि जो रूल ऑफ लॉ के अनुसार इसका है जो मूल तत्व है, इसके आधार पर इक्वलिटी बिफोर लॉ निकल के आया है। क्यों? क्योंकि वो ये कहते हैं कि इसके संबंध में कुछ उन्होंने अवधारणाएं दे रखी थी। जैसे वो ये कह रहे थे कि एब्सेंस ऑफ आर्बिट्री पावर, अगर इच्छाधीन जो शक्तियों की अनुपस्थिति है, power that is no man can be punish except for a breach of law, यानी कि अनुपस्थिति किसी भी व्यक्ति को विधि के उल्लंघन के सिवाय दंडित नहीं किया जाता। अगर जब तक कोई व्यक्ति कोई अपराध नहीं करता है तो उसको बिना अपराध के दंडित नहीं किया जाता, उसको उसका अपराध बताना पड़ेगा और उस अपराध के अकॉर्डिंग उसको दंड दिया जाएगा। और दूसरा कहता है कि इक्वलिटी बिफोर द लॉ, विधि के समक्ष क्षमता, that is equal subjection of the all citizen, यानी क्या कहता है विधि के समक्ष क्षमता जो आवश्यकता है, चाहे वो कोई व्यक्ति हो, गरीब हो, अमीर हो, ऊंचा हो, नीचा हो, अधिकारी हो, गैर अधिकारी है, वो सभी के सभी कानून से नीचे हैं, यानी कि कानून से ऊपर नहीं है। और जो सर्वोच्चता है वो कानून की है, यानी कि कहने के अनुसार जो कानून है वो कैसा है, सर्वोपरि है। तीसरा कहता है कि the primacy of the rights of individual, मतलब जितने भी व्यक्ति का अधिकार है उनकी प्रमुखता है, यानी कि संविधान व्यक्ति के अधिकारों का परिणाम है और न्यायालय द्वारा इन्हें परिभाषित किया गया है कि the constitution is reserve the right of individual as a defined and enforced by the court law rather than the constitution being the source of the individual rights. यानी कि ये कहता है कि व्यक्तिगत अधिकारों की जो प्रमुखता है वो इसके व्यक्तिगत जो अधिकार है उनका परिणाम है और न्यायालय द्वारा इन्हें परिभाषित और लागू किया गया है, ना कि यह संविधान व्यक्तिगत संविधानों का सोर्स है। इसके आधार पर यह कहता है कि इसमें जो पहला फर्स्ट और टू दे रखा है, जो पहला एब्सेंस ऑफ आर्बिट्री दे रखा और दूसरा इक्वलिटी बिफोर लॉ की बात करता है, ये दोनों के दोनों जो एप्लीकेबल है to the Indian system, ये भारतीय जो प्रणाली है उसके अंदर सिस्टम में लागू होता है, but not the third one. परंतु ये जो तीसरा है इसको शामिल नहीं किया गया था। क्यों? क्योंकि वो कहता है कि जो संविधान है, संविधान व्यक्तियों का अधिकार का सोर्स नहीं है। फिर बाद में ये कहता है कि पहले जो दो कारक है वो भारतीय संविधान में लागू हो सकते हैं, लेकिन तीसरा नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि भारतीय संविधान में संविधान ही भारत में व्यक्तिगत अधिकार का सोर्स है। क्यों? क्योंकि व्यक्तियों के अधिकार की बात करें, इंडिविजुअल राइट्स की बात की जाएगी, जो कि व्यक्तियों के अधिकार का सोर्स है। और इसी आधार पर हमारे जो आर्टिकल 14 है उसमें सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो मानना है कि उसने कहा है कि जो विधि का शासन है वही संविधान का हमारा मूल तत्व है, इसलिए किसी भी प्रकार से यहाँ तक कि संविधान संशोधन के द्वारा इसे समाप्त नहीं किया जा सकता।
अब देखिए, मैं इसको थोड़ा सा आप लोगों को विधि के शासन के बारे में बताना चाहूँगा, थोड़ा सा एक्सप्लेन करना चाहूँगा कि हमारे जो विधि के जो हमारे डायसिस थे उन्होंने थोड़ी बहुत, जैसे दो तीन परिणाम मैंने यहाँ पर बताए हैं आप लोगों को, तीन बातें कही थी, उसको थोड़ा सा और एक्सप्लेन कर देता हूँ आप लोगों के लिए। जिसमें देखिए ये कहा गया था कि इन्होंने ये कहा था कि जो विधि के समक्ष क्षमता है ये गारंटी जो उसी के समान है जैसे विधि के शासन के समान ही। उसमें व्यक्ति जो चाहे वो किसी व्यवस्था का हो, कोई भी पद हो, उसमें जो साधारण व्यक्ति अधिकार के भीतर है, राष्ट्रपति से लेकर के निर्धन से निर्धन व्यक्ति भी समान विधि के अधीन है, यानी कि बिना औचित्य के लिए उसके कृत्य के लिए समान रूप से उत्तरदायी है। और इसमें तीन परिणाम भी जैसे कि आप लोगों को मैंने एक्सप्लेन कर ही दिया है, मनमानी शक्ति का अभाव है, विधि के समक्ष क्षमता है और संविधान सामान्य विधि का परिणाम है। ये सारे के सारे जो अधिकार है इसके अंदर शामिल किए गए हैं। और देखिए सबसे बड़ी बात इसमें आप लोगों को ये ध्यान रखना है कि इसमें जो पहले दो शामिल किए गए हैं, तीसरा तत्व इसमें लागू नहीं होता, क्योंकि भारत में व्यक्तियों के अधिकारों का सोर्स क्या है, संविधान है। और भारत के अंदर अधिकारों का सोर्स संविधान इसलिए है, क्यों? क्योंकि भारत के जो व्यक्ति है उनको अधिकार प्रोवाइड करवाया संविधान के द्वारा, क्योंकि संविधान ही मौलिक अधिकारों का guaranteed, the fundamental rights are guaranteed and protected by the constitution, जैसे कि पहले आप लोगों को पहले इसमें बताया गया है। तो उसके आधार पर ही ये बताया गया है कि भारत में व्यक्तियों के अधिकारों का सोर्स जो है वो संविधान है। आगे बात करते हैं एक्सेप्शंस ऑफ इक्वालिटी, यानी कि समता के जो है अपवाद। और देखिए इसके अपवाद के मतलब आप लोगों को मैंने बताया है, चाहे कोई भी व्यक्ति हो वो इनकी नज़रों में क्या है, समान है, सभी व्यक्तियों पर समान लागू होता है। परंतु इसके बाद अपवाद के नियम पर कुछ अपवाद होते हैं कुछ व्यक्तियों में जिनके आधार पर ये नियम लागू नहीं होते, वो व्यक्ति कौन-कौन से हैं उनके आधार पर देख लेते हैं। देखिए अपवाद के आधार पर अगर बात करते हैं तो ये जो नियम है आपको पता है नागरिक और गैर नागरिक दोनों को दिए गए, परंतु यहाँ पर अपवाद के बाद the rule of equality before law, equality before law, विधि के समक्ष क्षमता का नियम इज नॉट एब्सोल्यूट, पूर्ण नहीं है। There are constitutional other exception, यहाँ पर कुछ संवैधानिक निषेध और कुछ अन्य अपवाद हैं, जैसे president of India and governor of state, Bharat का जो राष्ट्रपति या राज्यपाल है अपने कार्यालय में किए गए किसी भी कार्य के लिए निम्न शक्तियां प्राप्त की गई अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 31, अनुच्छेद 361 के अनुसार उनको कुछ शक्तियां प्राप्त की गई हैं। अब वो शक्तियां कौन कौन सी है उनको देखते हैं। The president of governor is not answerable, यानी कि राज्य राष्ट्रपति या राज्यपाल है वो अपने किसी भी कार्य के लिए, किए गए कार्य या लिखित निर्णय के लिए किसी भी न्यायालय में जवाबदेह नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर मान लीजिए कोई भी डिसीजन लेता है या कोई भी कार्य करता है तो उससे किसी भी प्रकार की कोई कार्रवाई नहीं की जाती है, यानी कि किसी भी न्यायालय में वो अपने कार्य के बारे में नहीं बताएगा। क्यों? क्योंकि उसको अधिकार दिया गया अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 361। दूसरा कहता है कि वो राष्ट्रपति या राज्यपाल के विरुद्ध उसके पदावधि के किसी भी न्यायालय में कोई दंड कार्रवाई चालू नहीं की जाएगी। तो no criminal proceeding shall be institute और continue against the president और गवर्नर एनी कोर्ट ड्यूरिंग the, अगर वो अपने लाभ के पद पर है तो उनके खिलाफ किसी भी प्रकार की कोई दंड कार्रवाई प्रारंभ नहीं की जा सकती। क्यों? क्योंकि उनको अधिकार दिया गया अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 361। मैं बार बार इसलिए बता रहा हूं, क्यों? क्योंकि आपको याद होता जाएगा आर्टिकल 361। तीसरा कहता है कि no process for the arrest और इम्प्रिजनमेंट, यानी कि यहाँ पर उसको गिरफ्तारी या कारावास के लिए उसकी कोई भी पदावधि के दौरान कोई भी प्रक्रिया किसी भी न्यायालय में चालू नहीं की जा सकती। क्यों? क्योंकि उसको अधिकार मिला गया अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 361। और no civil proceeding against the president और गवर्नर, और इनके खिलाफ किसी भी प्रकार की कोई आ, कहते हैं कि आ, आ, किसी प्रकार का कोई दीवानी मुकदमा नहीं चलाया जा सकता। और यदि किसी प्रकार कोई मुकदमा भी चलाया जाता है तो उसको दो महीने पहले का इसको नोटिस दिया जाएगा कि प्रेसिडेंट और गवर्नर किसी प्रकार का दीवानी मुकदमा नहीं, अगर वो अपने ऑफिस के पद पर, अगर इस प्रकार का कोई भी मुकदमा चलाया जाता है तो उनको दो प्रकार का नोटिस दिया जाएगा। देखिए यहाँ पर आपको पता है दो पर्सन की बात की गई है, सबसे ज्यादा दो पर्सन की बात कही है, एक हमारा पी और दूसरा हमारा जी, यानी कि पहला हमारा प्रेसिडेंट और दूसरा हमारा गवर्नर। प्रेसिडेंट आपको पता है सेंटर का हेड है यानी यूनियन, और गवर्नर जो है हमारा स्टेट का हेड है। यहाँ पर जो पोस्ट पावर पोजीशन सेंटर के अंदर प्रेसिडेंट को देगा वो वही पोस्ट पावर पोजीशन स्टेट के अंदर गवर्नर को दे रखी, कुछ बातों को छोड़कर, यानी कि सारी नहीं है। वो जब हम पार्लियामेंट पढ़ेंगे उसमें प्रेसिडेंट और गवर्नर पढ़ेंगे तो उसमें आप लोगों को मैं एक्सप्लेन करके बताऊंगा पूरी डिटेल के साथ। तो बस इतना याद रखिए कि अगर ये अपने पद पर है तो इनके आधार पर किसी प्रकार की कार्यवाही नहीं की जा सकती। अगर कोई कार्यवाही की दी जाती है तो उनको उससे पहले के जो नोटिस दिया जाएगा। और आपको पता है जो प्रेसिडेंट होता है वो भारत का फर्स्ट सिटीजन ऑफ इंडिया होता है, यानी कि भारत का पहला नागरिक काउंट हो जाता है। अगर वोटिंग होती है, काउंटिंग होती है तो सबसे पहले इस व्यक्ति को ही काउंट किया जाता है, क्यों? क्योंकि भारत का पहला सिटीजन, पहला नागरिक जो है इसी को घोषित किया जाता है। किसको? प्रेसिडेंट को, जिसके आधार पर किया जाता है। आगे देखिए बात करते हैं कि दूसरा पॉइंट आता है कि no person shall be liable to any civil और क्रिमिनल प्रोसीडिंग इन एनी कोर्ट, यानी कि कोई भी व्यक्ति यदि संसद के या राज्य विधानसभा के दोनों सदनों में यानी proceed in any court restore the publication is a newspaper और बाय रेडियो। ये कहता है कि कोई भी व्यक्ति यदि संसद के या राज्य विधानसभा के दोनों सदनों या सदनों में से किसी एक की कोई सत्य कार्रवाई संबंध, किसी का भी प्रकाशन, यानी पब्लिकेशन newspaper चाहे वो रेडियो के ज़रिए है या वो टेलीविज़न के ज़रिए, अगर वो करता है और उसके आधार पर किसी भी प्रकार का दीवानी या मामूली मामला जो है वो नहीं चलाया जा सकता। क्यों? क्योंकि किसी भी देश में चले जाए वो भी कौन से आर्टिकल 361 के अंदर। किसके खिलाफ? कोई भी व्यक्ति या संसद या राज्य विधानसभा के। हाउस ऑफ़ पार्लियामेंट, संसद यानी कि चाहे वो व्यक्ति लोकसभा का हो, चाहे वो व्यक्ति राज्यसभा का हो पार्लियामेंट, चाहे वो व्यक्ति विधानसभा का हो, चाहे वो व्यक्ति विधान परिषद का हो, उसके आधार पर किसी भी सदस्य के खिलाफ किसी प्रकार कोई मुकदमा नहीं चलाया जा सकता। नेक्स्ट कहता है कि no member of parliament shall be liable to any proceeding any court in respect of anything said any vote given by him parliament और एनी कमेटी there of. वो ये कहता है कि संसद में या उसकी किसी समिति में संसद के किसी भी द्वारा कोई व्यक्ति जैसे किसी भी द्वारा की गई कोई बात के संबंध में किसी मत के संबंध में उसके विरुद्ध किसी न्यायालय में कोई कार्रवाई नहीं की जाती। मान लीजिए कोई व्यक्ति है संसद के अंदर बैठा हुआ है, कोई मंत्री है और किसी बात करते करते अगर मान लीजिए कुछ बोल देता है, कुछ गलत कार्रवाई, गलती से कुछ बोल देता है, तो उसके आधार पर बताया गया है कि उसके आधार पर भी किसी भी न्यायालय में उसके खिलाफ कार्रवाई नहीं की जा सकती अकॉर्डिंग to आर्टिकल 105। अकॉर्डिंग to आर्टिकल 105 अनुच्छेद 105 के अनुसार उसको यह अधिकार दिया गया है। नेक्स्ट आता है कि no member of legislature of a state shall be liable to any proceeding any court in respect of anything said it vote given by him in legislature or any committee thereof according to article 194। ये कहता है कि राज्य का विधानमंडल या उसकी समिति में विधानमंडल का कोई भी सदस्य किसी बात या किसी दी गई मत के संबंध में उसके विरुद्ध न्यायालय में कोई भी कार्रवाई नहीं की जा सकती। पहले वाली कार्रवाई करता है संसद के खिलाफ, जो कि पार्लियामेंट की बात करता है, और दूसरी बात करता है कि लेजिस्लेटिव के लेजिस्लेचर के खिलाफ, यानी कि आपके विधानमंडल के खिलाफ अकॉर्डिंग to आर्टिकल 194 जो कि स्टेट के लिए है, और अकॉर्डिंग to आर्टिकल 105 जो कि सेंटर के लिए दिया गया है। दोनों तीनों चारों आर्टिकल्स हैं, 361, 361 ए, आर्टिकल 105 और आर्टिकल 194 बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कृपया इनको याद करिए। नेक्स्ट आता है कि आर्टिकल 31 C is an exemption of article 14। ये कहता है कि अनुच्छेद इकतीस इकतीस सी जो है वो अनुच्छेद चौदह का अपवाद है। क्यों? क्योंकि इसके अधिकार पर यह बताता है कि it provide that the law made by state for implementing the directive principle contained in clause B और clause C article 39 can not be challenge in the ground of they are violative of article 14। वो ये कहता है कि किसी भी राज्य मंडल द्वारा नीति निर्देशक क्रियान्वयन के संबंध में, और आपको पता है नीति निर्देशक तत्व जो होते हैं वो नियम रूल रेगुलेशन बनाने के काम में आते हैं, उसी के आधार पर जिनको हमारे संविधान के अंदर डाला गया है, किसके अंदर? डीपीएसपी को डाला गया है, directive principle of state policy के, जैसे हमारे Fundamental Rights है 12 से 35, उसी के आधार पर डीपी, सॉरी, डीपीएसपी को दिया गया है हमारा आर्टिकल 36 से लेकर के इक्यावन में दिया गया है, जिसको भाग चार में हम लोगों ने शामिल करा है। और इसके बारे में अगर नेक्स्ट उसमें डिटेल में देखेंगे तो ये कहता है कि अनुच्छेद ऊपर के धारा गए या धारा गए कर उस आधार पर चुनौती नहीं की जा सकती जो कि वे इस चौदह का अनुच्छेद करते हैं। क्यों? क्योंकि वो ये कहता है कि जहां पर अनुच्छेद चौदह होगा, जहां से अनुच्छेद इकतीस गए आ जाता है, थर्टी वन सी आ जाता है, वहां पर से जो अनुच्छेद चौदह है वो स्वतः ही अपने आप वहां से चला जाता है। क्यों? अनुच्छेद चौदह जो वहां देखा कि अनुच्छेद चौदह का जो है वहां पर किसी भी प्रकार का कोई कार्य नहीं रहता है। और अनुच्छेद इकतीस गै कहता है कि कुछ भी मतलब कुछ जो निदेशक तत्व होते हैं उनको प्रभावित करने वाली कुछ विधियां होती हैं, उनके आधार पर इनको बताया गया है। यह कहता है कि जहां पर भी ऐसी विधि किसी राज्य के विधानमंडल द्वारा बनाई जाती है या उस अनुच्छेद के उपबंध उस विधि को इस जरूरत है, उस विधि को तब तक लागू नहीं होंगे जब तक ये ऐसी विधि को राष्ट्रपति के विचार के आरक्षित ना रखी गई हो और उसकी अनुमति प्राप्त नहीं हो गई। यानी कि जब इस विचार के लगा जाता है, यानी कि इकतीस के आने से अनुच्छेद चौदह है वो स्वतः समाप्त हो, यानी कि इसके अंदर जो है राष्ट्रपति की परमिशन लेनी जरूरी होती है। नेक्स्ट आता है the foreigner sovereigns rules ambassador and diplomats enjoy immunity for criminal and civil proceeding. वो ये कहता है कि इसके अंदर विदेशी संप्रभु यानी कि विदेशी शासक जो है, राजदूत है या आपके व्यक्ति है, दीवानी और फौजदारी मामलों से सभी से मुक्त होंगे। और दूसरा संयुक्त राष्ट्र संघ या इसकी जो एजेंसियां हैं वो भी इस तरीके की कूटनीति से स्वतंत्र होंगे, उन पर भी किसी प्रकार की कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी। <clears throat> नेक्स्ट आता है article 15, prohibition of discrimination on certain grounds. यानी कि ये कहता है कि कुछ आधार पर विभेद का प्रतिषेध, यानी कि अनुच्छेद 15 कहता है कि provide that the state shall not discriminate, मतलब किसी भी नागरिक से धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान को लेकर किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। रिलीजन, रेस, कास्ट, सेक्स और प्लेस ऑफ बर्थ किसी प्रकार कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। इसके भारत संविधान की नज़रों में सभी व्यक्ति समान है। इसके आधार पर इन्होंने दो वर्ड दिए गए, द टू क्रूशल वर्ड। इसके आधार पर इन्होंने दो कठोर वर्ड दिए हैं। वो दो वर्ड दिए हैं, पहला दिया है डिस्क्रिमिनेशन और दूसरा दिया है ओनली। अब डिस्क्रिमिनेशन और ओनली वर्ड की बात की गई है, इसके अंदर जब इसने ये दिया है तो उसमें देखते हैं कि डिस्क्रिमिनेशन वाला वर्ड है वो ये क्या कहता है, डिस्क्रिमिनेशन के आधार पर यह कहता है ना कि विभेद, और दूसरा कहता है ओनली। अब देखिए वो ये कहता है कि विभेद और केवल विभेद का अभिप्राय यहाँ कि किसी के विरुद्ध विपरीत मामला है, अन्य के प्रति उसके पक्ष में ना रहना, यानी कि डिस्क्रिमिनेशन विभेद। आप लोगों ने देखा होगा कि कई जगह ऐसी, हमारे भारत के अंदर भी कुछ जगह ऐसी हैं जहां पर आज भी लोग जाति व्यवस्था के आधार पर, जाति व्यवस्था के नाम पर उनसे भेदभाव किया जाता है। आप लोगों ने रिसेंटली पढ़ा होगा, newspaper में स्टेटमेंट भी आई थी कि कुछ व्यक्ति थे जिनका जो लोग बाग थे वो छोटी कास्ट के थे और उनको मतलब कि उनके घर में जो शादी थी उसके आधार पर उनकी जो बारात है उसको नहीं जाने दिया जाता गांव से कि इस तरीके से नहीं जा सकते, उन्होंने पुलिस प्रोटेक्शन ली थी उस आधार पर। कहने का मतलब ये है कि आज भी कई जगह है जो जाति व्यवस्था देखी जा सकती है, जो ऊंचे तबके के लोग हैं वो नीचे तबके के लोगों से मजदूरी करवाते हैं, उनको पैसा नहीं देते हैं, या आज भी वो कहते हैं कि आप जो लोग हैं वो हमारे साथ बैठने लायक नहीं हो। तो उस आधार पर जब वो कहते हैं उस आधार पर बैठने लायक नहीं हो, तो उस आधार पर ये भेदभाव के आधार पर उनसे किया जा सकता है। अगर मान लीजिए किसी व्यक्ति के खिलाफ, मतलब किसी व्यक्ति को इस तरीके से टॉर्चर किया जाता है तो कोई दूसरा व्यक्ति उसका साथ देने के लिए भी नहीं खड़ा होता, उसके पक्ष में भी नहीं खड़ा होता। और दूसरा कहता है use only word only can not, यानी कि दूसरा कहता है केवल शब्द का अभिप्राय यह है कि अन्य का आधारों पर मतभेद किया जा सकता है, यानी कि अन्य जो उनके आधार पर मतभेद कि ये व्यक्ति ऐसा है, दूसरा व्यक्ति ऐसा है, कि अन्यों के आधारों पर कि आप लोग इस तरीके से अपने आप को अपग्रेड नहीं कर, तो उस आधार पर बढ़ेगा। यानी कि इसके अंदर ये दो वर्ड दे रखे डिस्क्रिमिनेशन एंड ओनली, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखिए इसकी जो सेकंड प्रोविजन है, इसकी जो दूसरी प्रोविजन है, सेकंड प्रोविजन आर्टिकल 15 ये कहता है कि no citizen shall be subjected to any disability, liability, restriction or condition on the grounds on religion, race, caste, race, caste, sex or place of birth within the regard to। वो ये कहता है कि कोई भी नागरिक, चाहे केवल धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग, स्थान या इनमें से किसी के आधार पर, किसी के आधार पर access to shops, public restaurant, hotel and places of public entertainment, यानी कि दुकानों, सार्वजनिक भोजनालय, होटलों और जितने भी मनोरंजन के स्थान हैं उनको प्रवेश करने से नहीं रोका जाता। कुओं का यूज करने से, टैंक्स का यूज करने से, बाथिंग घाट यानी स्नान घाट का, रोड का और प्लेस ऑफ Public resort maintain wholly partially and state funds और dedicate to use of general public, यानी कि उसके आधार पर ये इसे किसी भी प्रकार से उनसे भेदभाव नहीं करेगा। और ये जो प्रावधान है व्यक्ति और जो प्रावधान है राज्य एवं व्यक्ति दोनों के विरुद्ध विभेद का प्रतिषेध करता है, जबकि इसमें प्रावधान पहले राज्यों के विरुद्ध का प्रतिषेध किया गया था कि यानी कि जो इसको जो पहला प्रावधान है जो फर्स्ट है जिसमें कहा था कि दुकानों सार्वजनिक स्थानों पर नहीं उसका प्रतिषेध करता है। इसके अंदर देखिए तीन नियम बताए गए थे, तीन अपवाद बताए गए थे, जिसके आधार पर यह बताया गया था कि इसमें यह कहा गया कि the state permitted, ये परमिशन देता है मेक एनी स्पेशल प्रोविजन, एक अलग से प्रोविजन बनाया गया जिसमें महिलाओं का और बच्चों का जो रिजर्वेशन है सीट का उनका रिजर्वेशन किया जाए लोकल बॉडीज के अंदर और बच्चों को जो है उनको फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करी जाए। यानी कि महिलाओं के लिए ये कहता है कि स्थानीय महिलाओं के आरक्षण की व्यवस्था है, यानी कि उनको काम करने के लिए प्रोत्साहित तो किया जाएगा, परंतु उनके लिए कुछ सीटें जो है वो रिजर्व रखी जानी चाहिए कि जैसे पढ़ा लिखा माहौल है, मतलब जो साक्षर हैं, पढ़े लिखे हैं, उनके आधार पर उनको उसमें लोकल बॉडीज़ में उनको जगह देनी चाहिए और जाके उनको आगे आगे और ज़्यादा मोटिवेट किया जाने, यानी कि और ज़्यादा उनको जागरूक किया जा सकते। और फिर दूसरा है बच्चों के एजुकेशन के लिए बढ़ावा दिया चाहिए, उनको फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करवाए। और आप लोगों ने देखा होगा हम लोगों ने राइट to एजुकेशन की बात करें, शिक्षा के अधिकार की भी बात करें, जिसको आर्टिकल 21 ए के अंदर डाला गया है। नेक्स्ट में उसको डिटेल में देखेंगे। दूसरा कहता है कि any special provision for advancement any socially educationally backward class of citizen और शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब, यानी कि ये कहता है कि राज्य जो इसके अनुमति दे कि जो पिछड़े वर्ग अनुसूचित जाति जनजाति के कोई विशेष उपबंध करे उनके लिए भी सीटों का रिजर्वेशन हो जाएगा, रिजर्वेशन ऑफ सीट्स और fee concession in public education institute, यानी कि उनके लिए भी जो आपके पब्लिक एजुकेशन इंस्टीट्यूट उनमें भी सीटों का जो रिजर्वेशन उनके आधार पर होना चाहिए, ठीक है ना। देखिए सेकंड जो है वो यहाँ से स्टार्ट है, थोड़ा सा गलत हो गया है उस चीज़ के लिए, ये फर्स्ट हो गया आपका, यहाँ पर आपका सेकंड है और ये आपका थर्ड है, ठीक है ना, ये इसी का ही पार्ट है यहाँ पर, ठीक है। तीसरा कहता है their admission to the educational institute include private education, यानी कि सरकारी जो आपके पब्लिक इंस्टीट्यूशन उनके साथ साथ जो आपके प्राइवेट संस्थान से उसमें भी एडमिशन की जो बात करनी चाहिए उसे whether aided or unaided by the state except the minority educational institution. ये कहता है कि राज्य को भी अधिकार दिया गया है कि वो सामाजिक और शैक्षिक रूप से जितने भी पिछड़े लोग हैं या अनुसूचित जाति व जनजाति के उत्थान के लिए शैक्षणिक संस्थाओं में प्रवेश के लिए छूट संबंधी नियम बना सकते हैं, वो चाहे वो शैक्षणिक संस्थान अनुदान प्राप्त हो चाहे निजी या अल्पसंख्यक किसी प्रकार के हो सकते हैं। और देखिए ये जो लास्ट प्रावधान है, ये वाला जो लास्ट है, इसको शामिल किया गया है ninety third constitution amendment act 2005। इसको याद रख लीजिएगा क्यों कई बार अमेंडमेंट के क्वेश्चन जो है वो आपके exam में डायरेक्टली पूछ लिए जाते हैं। फिर नेक्स्ट कहता है कि इसने जो Centre enacted the Central Education Institute, जो हमारा सेंटर है, केंद्र है, उसे Central Education Institute Reservation Act Act 2006 में पारित किया था कि केंद्रीय शैक्षणिक संस्थान अधिनियम 2006 पारित किया था, जिसके अंदर हमने पिछड़े वर्ग के छात्रों के लिए और जो है उसमें 27 परसेंट जो सीटें हैं रिजर्व कोटा रख दिया गया, यानी कि अदर बैकवर्ड क्लास के लिए, हायर एजुकेशन के लिए, चाहे वो आपके आईआईटीज़ हों, चाहे वो आईआईएम जैसे संस्थान हो, उनके आधार पर। और आपको पता आईआईएम जो है वो एशिया के टॉप ग्रेड यूनिवर्सिटीज़ में आती हैं, जिनको ये दिया गया था। और अप्रैल 2008 में उच्चतम न्यायालय ने जो है इनकी दोनों जो वैधताएं हैं उन पर जो है ओबीसी कोटे वाले पर इस पे दोनों पे मोहर लगा दी थी, जिसके आधार पर इसको पारित कर दिया था। लेकिन अब यहाँ पर लेकिन वर्ड आया, लेकिन न्यायालय ने, but the court directed the central government, न्यायालय ने केंद्र सरकार को यह आदेश दिया कि इसमें क्रीमी लेयर के सिद्धांत का पालन किया जाए। यहाँ पर देखिए क्रीमी लेयर की बात करिए, आप लोगों ने सुना होगा क्रीमी लेयर का कहते हैं मतलब मलाईदार परत, हिंदी में इसका जो नाम है वो मलाईदार परत कहा जाता है, क्रीमी लेयर। अब देखिए क्रीमी लेयर को इसको समझते हैं, क्रीमी लेयर है क्या हमारा। क्रीमी लेयर देखिए कहता है कि मान लीजिए, इसको थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन कर देता हूं आप लोगों को। क्रीमी लेयर में वो सभी लोग शामिल किए हैं जो पिछड़े वर्ग के होते हैं, यानी कि पिछड़े वर्ग के जितने भी तबके के जो छात्र होते हैं उन सभी को शामिल किया जाता है। कहने का कोई एक व्यक्ति अगर गवर्नमेंट पोस्ट पर है, अगर वो ओबीसी कास्ट से है, मान लीजिए जैसे IAS है, तो वो जो व्यक्ति है, पर्सन है, वो जो छात्र है, उनका जो व्यक्ति है, उसका जो बेटा है, वो अगर एजुकेशन लेना चाहे तो उस प्रकार का इसे कोटा नहीं दिया जाएगा। क्यों? क्योंकि वो एक पोस्ट पोजीशन पे और वो व्यक्ति जो है वो क्रीमी लेयर में काउंट होगा, यानी कि वो जो स्टूडेंट है वो क्रीमी लेयर में काउंट होगा, यानी कि उसके आधार पर उसको ये आ, जो रिजर्वेशन कोटा है वो नहीं दिया जाएगा। अब रिजर्वेशन कोटा नहीं दिया जाएगा क्रीमी लेयर के आधार पर। अब वो कौन कौन से पर्सनल होल्डिंग जैसे पर्सन बताए गए हैं, वो व्यक्ति जो है वो कौन कौन से व्यक्ति हो सकते हैं, इसके आधार पर हम लोग देखते हैं। अब देखिए person holding constitutional, person holding constitutional क्या नाम है, sorry, constitutional posts like president, vice president, जजेस of Supreme Court, High Court, chairman and membership of UPSC, SPSC and CEC CAG. ये कहता है कि चाहे वो राष्ट्रपति हो, उपराष्ट्रपति, उच्चतम न्यायालय, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश, संघ लोक सेवा के अध्यक्ष, सदस्य और राज्य लोक सेवा के अध्यक्ष, मुख्य निर्वाचन आयोग, नियंत्रण महालेखा पर कोई भी व्यक्ति अगर इस पोस्ट पर संवैधानिक पद पर है तो वो सभी व्यक्ति क्रीमी लेयर में शामिल किए जाते हैं।
Group A class one, group B class two, gazetted officers, all are the Indian central state service जितने भी रिलेटेड है, चाहे employees holding equivalent post the PSU, bank, insurance organisation, university, private employ, मतलब कोई भी चाहे वर्ग या ग्रुप में जो भी ए क्लास बी क्लास के अधिकारी है, जो भी केंद्रीय राज्य सेवाओं में है, चाहे सार्वजनिक प्रस्थानों में, बैंकों में, बीमा कंपनियों में, विश्वविद्यालयों में, चाहे निजी कंपनियों में, इस पोस्ट पर अगर वो रहते हैं तो वो सभी को क्रीमी लेयर के अंदर शामिल किया जाता है। उनको क्रीमी लेयर के अंदर जो उनका कोटा है वो प्रोवाइड नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट कहता है person who are in the rank of colonel and above, चाहे कोई व्यक्ति सेना में कर्नल या उससे ऊपर का रैंक का अधिकारी है, और या वायु सेना का अर्धसैनिक बल है, navy and force and the parliamentary force या अर्धसैनिक बलों में समान रैंक का अधिकारी, वो भी क्रीमी लेयर में आते हैं। Doctor, professional like doctors, lawyers, engineers, artist, author, consultants, ये सभी के सभी जो भी हैं वो पेशेवर व्यक्ति क्रीमी लेयर के तबके हैं। व्यापार, वाणिज्य और उद्योग में लगे व्यक्ति, person engage in trade, business and industry वगैरह में लगे हुए। नेक्स्ट आता है कि शहरी क्षेत्रों में people holding agriculture land above a certain limit area, मतलब कुछ ऐसे लोग जिनके पास एक लिमिट से ज़्यादा, सर्टेन एरिया में लिमिट से ज़्यादा एरिया जगह है, उनके पास अधिक कृषि भूमि है उनके पास, या फिर person having across the annual income more than साढ़े चार लाख, मतलब कुछ ऐसे पर्सन जिनकी एनुअल इनकम है साढ़े चार लाख से अधिक है या जिनके पास एक छूट सीमा से अधिक की संपत्ति, उनको भी शामिल किया जा सकता है। अब देखिए इस क्रीमी लेयर में जो अमाउंट शामिल किया जाता है, सन 1993 में जब इसे मलाईदार परत की हदबंदी को जो लागू किया गया था, उसमें पहले रखी गई थी कि उन्नीस सौ तिरानवे एक लाख से ज़्यादा सैलरी, दूसरा क्या गया था ढाई लाख 2004 में, कहने का मतलब 2004 में इसे बढ़ाकर ढाई लाख कर दिया गया था, 2000 इसे बढ़ाकर साढ़े चार लाख कर दिया और 2013 में इसको बढ़ाकर छह लाख कर दिया। परंतु एट प्रेजेंट अगस्त 2017 की रिपोर्ट के अनुसार जब बताते हैं, इसमें अगस्त 2017 की रिपोर्ट के अनुसार ये लोग कहते हैं कि इसकी जो लिमिट है, अरुण जेटली जी तो हमारे पर्सन थे, उन्होंने कहा था कि इसकी जो लिमिट है उसको बढ़ा के इन्होंने पहले ये छः लाख पर एनम था, अब इसको आठ लाख पर एनम कर दिया गया है, यानी कि इसको आठ लाख पर एनम कर दिया गया है कि इसमें जो क्रीमी लेयर के अंदर जो शामिल होगा उसको आठ लाख पर एनम की बात करी, यानी कि सालाना करने में सरकार जो विचार कर रही है, और परंतु इस समय जो आठ लाख करने का हिसाब किताब बना दिया गया है। नेक्स्ट कहता है article 16 equality of opportunity in public employment, यानी कि लोक नियोजन के विषय में अवसर की क्षमता। अब लोक नियोजन के विषय में अवसर की क्षमता की बात करा गया कि यानी कि वो ये कहता है कि जितने भी हमारे ये है लोक नियोजन की बात करते हैं, यानी कि जितने भी हमारे पब्लिक डिपार्टमेंट्स में जितनी भी हमारी वैकेंसी निकलती है उसे सभी व्यक्तियों को समान अधिकार प्रोवाइड करवाया जाएगा। और समान अधिकार प्रोवाइड करवाया मतलब उससे किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा उनको सीट प्रोवाइड करवाने में। अब ये कहता है कि आर्टिकल 16 16 ये कहता है कि राज्य के अधीन किसी पद पर नियोजन या नियुक्ति संबंधित विषयों में नागरिकों के लिए सभी के लिए समान अवसर प्राप्त होगा। अब समान अवसर प्राप्त होगा वो लाभ के पद पर। ये कहते कहता है कि इसमें तीन अपवाद गए no citizen can be discriminated against the ineligible और एम्प्लॉयमेंट, यानी कि उसको अयोग्यता के आधार पर एम्प्लॉयमेंट ऑफ अंडर स्टेट और ग्राउंड ऑफ एनली, मतलब किसी मूल वंश, जाति, लिंग आधार पर, जन्म स्थान के आधार पर उसको किसी प्रकार से भेदभाव नहीं किया जा सकता। यानी कि वो पर्सन जो है वो इसी के लोक नियोजन के विषय के अवसर के आधार पर वो जो है पर्सन उसमें जॉब पाने का अधिकार रखता है। और इसी आधार पर लोक नियोजन के विषय के अवसर की क्षमता के आधार पर जो है उसको तीन भागों में, मतलब तीन जो अपवाद हैं उसके तीन अपवादों के आधार पर उसको दिखाया गया है। उसमें तीन अपवाद कौन कौन से हैं, जैसे उनको शामिल किया गया है वो देखते हैं। <coughs> सॉरी, ये कहता है कि the parliament can prescribe resident as a condition for certain employment और appointment in a state और यूनियन टेरिटरी, लोकल अथॉरिटी और अदर अथॉरिटी। ये कहता है कि संसद जो है किसी विशेष रोजगार के लिए निवास की शर्त आरोपित कर सकती है, जैसा कि रोजगार में अधिनियम में दिखा रखा है, यानी कि जो जिसमें निवास के अधिनियम की बात की गई थी। और इसमें आधार पर इसको जो अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन जो दिया गया था, act of the public employment act requirement of the ration expired in 1974, मतलब उन्नीस सौ सत्तावन का जो कुछ वर्ष उन्नीस सौ चौहत्तर में समाप्त हो गया। इसमें इस समय आंध्र प्रदेश के अतिरिक्त किसी भी राज्य में ये व्यवस्था नहीं थी। यानी कि कहने का मतलब ये था कि उन्होंने जो जॉब की बात करी थी किसी विशेष रोजगार के लिए, यानी कि आप लोगों ने देखा होगा कि उस व्यक्ति केवल राज्य के अंदर केवल उसी व्यक्ति को नौकरी मिल सकती है जो कि केवल उसी राज्य का होगा। आप लोगों ने देखा होगा जैसे गवर्नमेंट जॉब में फॉर्म निकलते हैं, आप गवर्नमेंट जॉब फिल करते हो तो उसमें जब आप सेंटर का भरते हो तो कोई दिक्कत नहीं, परंतु जब आप स्टेट का फॉर्म डालते हो तो उसमें ये कहा जाता है स्टेट के फॉर्म डालने पे के लिए पड़ता है कि आप पर वहाँ का रेजिडेंस सर्टिफिकेट है या कि नहीं, वहाँ पर रेजिडेंट सर्टिफिकेट आप लोगों का मांगते हैं। तो रेजिडेंट सर्टिफिकेट का मतलब ये है कहीं ना कहीं कि वो उससे पता लगता है कि ये व्यक्ति इसी जगह का है। मान लीजिए जैसे हरियाणा की बात करते हैं, हरियाणा में जैसे फॉर्म निकलते हैं तो उसमें मांगा जाता है कि आपका रेजिडेंस सर्टिफिकेट ज़रूरी है। अगर वो रेजिडेंस सर्टिफिकेट है, कोटे में आता है तो वहाँ का पर्सन है, उसको प्रेफरेंस के आधार पर जैसे है, और दूसरा अगर नहीं है तो वो जो वहाँ का कोटा नहीं है जनरल में काउंट होगा, और रेजिडेंस सर्टिफिकेट नहीं है तो मतलब जनरल के आधार पर काउंट हो। तो उस आधार पर जो कहते हैं कि इन्होंने कहा था कि आंध्र प्रदेश जो था वो ये इस समय आंध्र प्रदेश के अतिरिक्त किसी भी अन्य राज्य में व्यवस्था नहीं, मतलब सबसे पहली व्यवस्था जो थी वो आंध्र प्रदेश राज्य में प्रोवाइड की गई थी। दूसरा कहता है the state can provide for reservation of appointment और post in favour of backward class, there is no represent the state service. ये कहता है कि राज्य और नियुक्ति के आरक्षण की व्यवस्था कर सकता है या किसी भी पद को पिछले पिछड़े वर्ग के पक्ष में बना सकता है जिनका राज्य में समान प्रतिनिधित्व नहीं है, यानी कि वो उसके जो कोटा है उनके आधार पर रिजर्व रख सकता है। नेक्स्ट आता है कि विधि के तहत मतलब a law can provide that the incumbent of an offence related to religion denomination institution और a member it governing body should belong to the particular religion denomination. ये कहता है कि किसी विधि के तहत किसी संस्था या इसके कार्यकारी परिषद के सदस्य या किसी भी धार्मिक आधार पर व्यवस्था की जा सकती है। आप लोगों ने देखा होगा कई जगह जैसे बात करते हैं किसी डिपा कि उन्होंने ये कहा था कि कार्यकारी परिषद के सदस्य या किसी भी धार्मिक आधार पर व्यवस्था की जा सकती है। जैसे पंडित जो हमारे मंदिर होते हैं उनमें पंडित को जो होता है इनको भी अपॉइंट किया जाता है, इनको भी सैलरी प्रोवाइड की जाती है, इनकी भी क्वालिफिकेशन वगैरह निर्धारित की जाती है। तो इसमें मैं आप लोगों को एक थोड़ा सा और एक्सप्लेन करना चाहूँगा। इसमें जैसे कि बताया गया है, इसमें एक केस आया था, आप लोगों ने सुना होगा कि जिसमें ये बताया गया था कि एक केस था जिसमें पांडुरंग बनाम आंध्र प्रदेश लोक सेवा आयोग वाला केस था, जैसे कि ये वाला जो अभी आप थोड़ी देर पहले डिस्कस करा था। इसमें ये केस आया था कि इसके मामले में जो हमारे पिटिशनर आंध्र प्रदेश का गुंटूर जिला था, उसमें जो है एक व्यक्ति वकालत करता था। अब वकालत करता था उसमें तो वो मुंसिफ के पद के लिए प्रत्याशी था, यानी कि वहाँ एक मुंशी का पद था उसके लिए प्रत्याशी था, और जिसने चुनाव के लिए लोक सेवा आयोग ने आवेदन पत्र आमंत्रित किया था और इसमें उसने जो क्वालिफिकेशन थी उनको लिखा था, और उसमें जो क्वालिफिकेशन थी वो दो प्रकार की क्वालिफिकेशन, इसमें ये लिखा था कि उसको क्षेत्रीय विधि का ज्ञान आवश्यक है, यानी कि उसके जो क्षेत्र है उस विधि का ज्ञान आवश्यक है, और दूसरा आवेदन पत्र देने के समय प्रत्याशी आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय में वकालत कर रहा हो, यानी कि एट परसेंट जो आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय में वकालत कर रहा हो। जो भी व्यक्ति था जिसका नाम था पिटिशनर, उसने इस पद के लिए अपेक्षित सभी अर्हताएं रखता था, मतलब जितनी भी योग्यताएं थी वो सारी की सारी योग्यताएं रखता था। और किंतु वह जो आंध्र प्रदेश उच्च कोर्ट जो है, आंध्र प्रदेश का जो उच्च कोर्ट था उसमें वकालत नहीं कर रहा था, और लोक सेवा आयोग ने उसके आवेदन पत्र को इस आधार पर अस्वीकार कर दिया था क्योंकि वह जो आंध्र प्रदेश का जो उच्च कोर्ट था वकालत नहीं कर रहा था। परंतु उच्चतम न्यायालय ने जो इस नियम को उसके अंतर्गत जारी की गई अधिसूचना को असंवैधानिक घोषित कर दिया। क्यों? क्योंकि उसकी जो उपयुक्त जो उसकी योग्यता थी उसमें लिखा हुआ था कि उच्चतम न्यायालय में वकालत करना और प्रत्याशी द्वारा क्षेत्रीय विधियों के ज्ञान के उद्देश्य के बीच कोई युक्तियुक्त संबंध नहीं था।
देखिए, उसमें बात ये कहते कि उस फ़ील्ड की नॉलेज हो और दूसरा वो वकालत कर रहा हो, वकालत कर रहा हो, परंतु उन्होंने यह अर्था रखी थी कि उसी कोर्ट के अंदर रख रहा हो, परंतु क्षेत्रीय विधियों का ज्ञान किसी भी न्यायालय में वकालत करने वाले वकीलों द्वारा प्राप्त किया जा सकता है। ये तो ऑब्वियसली बात है। किंतु परंतु इसी आधार पर जो कार्रवाई के आधार पर कि इसमें जो विभेद से है वो सोलह का जो अतिक्रमण होता है उनको भी उसके आधार पर उसको जो है वो मना कर दिया गया था। इसी आधार पर एक नए पर केस हमारा खुल के आया था जिसमें कि एक क्या नाम था एक विवाहित महिला थी और जिसमें ये सी वी मुथम्पा और भारत संघ का केस था जिसमें एक विवाहित महिला थी, उसको कर्मचारी को जो उच्च पदों पर प्रोत्साहन किए जाने का प्रावधान था, उसने कहा था कि जो व्यक्ति है भारतीय सेवा में इस आधार पर प्रोन्नति दी गई मतलब इस आधार पर उसको प्रमोशन नहीं दिया क्योंकि वो एक विवाहित महिला थी। तो उसके आधार पर जबकि हमारे इसमें करा है कि इसके आधार पर किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा तो जिसमें कई सारी केसेस हैं जो निकल के आते हैं। वो सारे के सारे जो केसेस की बात करते हैं, आप लोगों से इतने ज़्यादा केसेस नहीं पूछे जाएँगे, वो सारे के सारे जो केसेस की बात की जाती है वो लॉ के अंदर की जाती है। आगे देखिए नेक्स्ट आता है हमारा Mandal commission and aftermath. Mandal commission यानी कि मंडल आयोग और उसके जो परिणाम निकले थे उसके बाद में वो क्या थे। देखिए सन 1979 में, वर्ष उन्नीस में मोरारजी देसाई की सरकार थी। मोरारजी देसाई की सरकार थी और उन्होंने एक जो सेकंड बैकवर्ड कमीशन जो था चेयरमैनशिप में, बीपी मंडल की चेयरशिप में और मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट में अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 304 के आधार पर मतलब एक अध्यक्षता घोषित की थी। कहते हैं कि जो देसाई जी थे उन्होंने द्वितीय पिछड़ा वर्ग आयोग के गठन का जो बात करी थी और उसके जो सदस्य थे मतलब बीपी मंडल के अध्यक्षता में किया था। इसका जो उद्देश्य ये था कि अनुच्छेद 340 के तहत संविधान जो पिछड़े वर्गों के लोगों की शैक्षणिक और सामाजिक स्थिति की जाँच करने के लिए और उनकी उन्नति के लिए सुझाव प्रस्तुत करने की व्यवस्था करता था। मतलब वो ये कहते थे कि इसके आधार पर उन लोगों की जो स्थिति है वो कैसी है, अगर उनकी स्थिति सही नहीं है शैक्षणिक आधार पर चाहे लिविंग स्टैंडर्ड के आधार पर, उनकी स्थिति में जो है वो सुधार किया जाए। आयोग रिपोर्ट निकल के आयोग ने जाँच पड़ताल की, उसके बाद उन्होंने अपनी रिपोर्ट सबमिट की। सन 1980 में उन्होंने अपनी रिपोर्ट है वो प्रस्तुत की। सन उन्नीस नाइनटीन सेवेंटी नाइन बनाई और नाइनटीन एटी में उन्होंने मतलब उन्होंने तीन हजार सात सौ तिरतालीस यानी three seven four three caste जो थी, जो सोशली एजुकेशनली जो थी वो बैकवर्ड थी, यानी कि शैक्षणिक और सामाजिक आधार पर पिछड़ी थी। मतलब अगर देखा जाए तो इनका जो हिस्सा था एक तरीके से देखा जाए मतलब 50% अबव फिफ्टी, 50% अबव था इनका, मतलब कहीं देखा जाए तो 52 54 के आठ परसेंट इनका जो प्रतिशत है, जिसमें और इसमें वो बंदे थे जो एससी और एसटी के बंदे इसके अंदर शामिल नहीं थे। ये सिर्फ और सिर्फ उन लोगों को कहा गया था जो कि पिछड़े वर्ग थे, ओबीसी वर्ग को शामिल किया था। परंतु इसके आधार पर फिर इन्होंने जो रिजर्वेशन करी थी वो 27 परसेंट गवर्नमेंट जॉब्स में ओबीसी जो थे उनके अंदर टोटल रिजर्वेशन में शामिल किया था और उसके आधार पर अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़े वर्गों को मतलब इनको टोटल के आधार पर 50 परसेंट इन लोगों ने कर दिया था। मतलब 27 परसेंट उसके आधार पर, ओबीसी के आधार पर, और सभी को मिलाकर टोटल 50 परसेंट इसके आधार पर कर दिया। बात करते हैं सर उन्नीस सौ नब्बे में दस वर्ष बाद वीपी सिंह की सरकार आई थी। उन्होंने जो था वीपी की सरकार ने इन सरकारी सेवाओं में अन्य पिछड़े वर्गों के लिए 27 परसेंट के आरक्षण की घोषणा कर दी। और फिर दोबारा सन उन्नीस सौ इक्यानवे नरसिम्हा राव की सरकार आई थी, उसने इसके आधार पर दो चेंजेस और कर दिए। और दो चेंजेस करने के आधार पर उसने ये कहा इसके अंदर कि इसमें जो पुअर सेक्शन है ओबीसी का जो 27 परसेंट कोटा है, उसमें यह कह रहा है कि उनको आर्थिक आधार पर आरक्षण दिया जाए और 10 परसेंट का अतिरिक्त आरक्षण और दिया जाए, रिजर्वेशन और 10 परसेंट, सत्ताईस परसेंट का तो दिया जा रहा है और उसके आधार पर 10 परसेंट का रिजर्वेशन जो है वो और दिया जाए, उसमें जॉब्स में वो पुअरर चाहे वो इकोनॉमिकली बैकग्राउंड हो। Section of higher caste who are not covered by any existing scheme of the reservation. और विशेष रूप से जो आपके उच्च जातियों में आर्थिक रूप से कमजोरों के लिए भी व्यवस्था की गई थी। परंतु इसका जो मंडल केस था सन 1992 में आया था, उसमें अनुच्छेद सोलह चार में आर्टिकल सिक्सटीन फोर क्लोज में कहा गया था कि provide reservation of jobs in favour of backward class, यानी कि पिछड़े वर्गों के पक्ष में रोजगार आरक्षण की व्यवस्था जो की गई थी उसमें यह बताया गया था कि the court has read the additional reservation of ten percent of poor section of higher caste, यानी कि दस पर न्यायालय ने उच्च जातियों के खास वर्ग के लिए जो दस परसेंट के रिजर्वेशन की बात करी थी व्यवस्था को अस्वीकार कर दिया था। फिर भी अन्य पिछड़े वर्गों के लिए कुछ शर्तों के साथ सत्ताईस परसेंट के जो आरक्षण की बात थी उसको कायम रखा था, मतलब उसको दस परसेंट तो खत्म कर दिया गया था, परंतु इसको सत्ताईस परसेंट जो ओबीसी के लिए था उसको कायम रखा था, उसमें किसी प्रकार का चेंज नहीं करा गया था। क्योंकि उन्होंने कहा था कि the advance section among the OBC the creamy layer should be excluded from the list of beneficiaries of reservation. ये कहता था कि जितने भी अन्य पिछड़े वर्ग के क्रीमी लेयर से संबंधित लोग थे उनको आरक्षण की सुविधा से बाहर रखा जाना चाहिए। क्यों? क्योंकि उन्होंने कहा था कि इनकी जो प्रोन्नति में कोई आरक्षण नहीं है और आरक्षण की व्यवस्था केवल शुरुआती अपॉइंटमेंट के तौर पर दी जानी चाहिए, यानी कि जब शुरुआती अपॉइंटमेंट हो रहे उसके आधार पर उनको आरक्षण दिया जाना चाहिए। और शुरुआती शुरुआती नियुक्ति के समय आ, कैसे की जाती है कि प्रोन्नति में कोई आरक्षण कि आरक्षण की जो व्यवस्था केवल शुरुआती नियुक्ति के समय होनी चाहिए। प्रोन्नति के लिए कोई आरक्षण केवल पाँच वर्ष तक लागू रह सकता है। उसने कहा था कि जब किसी भी डिपार्टमेंट में अगर वैकेंसी निकलती है कि उस आधार पर उनको प्रायोरिटी दी जाए, उस आधार पर उनका जो है नियुक्ति की जाए, परंतु बाद में नियुक्ति होने के आधार पर उनका प्रमोशन ना किया जाए। उनके प्रोन्नति में जो उनके प्रमोशन में उसमें किसी प्रकार का रिजर्वेशन आरक्षण नहीं दिया गया। और ये जो व्यवस्था शामिल हुई थी सन उन्नीस सौ सत्तानवे तक रही थी, परंतु उसके कुछ दिन बाद total reserve quota should be exceed 50 percent मतलब कि कुछ साधारण परिस्थितियों को छोड़कर कुल आरक्षित जो कोटा है वो 50 प्रतिशत ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और ये जो नियम है वो प्रत्येक एवरी ईयर यानी कि प्रत्येक साल जो है वो लागू होना चाहिए। और उसी के आधार पर आगे ले जाने का जो नियम है, कैरी फॉरवर्ड रूल है, उसको क्या कर दिया जाए, रिक्त पदों के लिए वैध रहेगा। कैरी फॉरवर्ड का मतलब यह है कि मान लीजिए किसी डिपार्टमेंट में वैकेंसी निकलती है 500 और उस 500 वैकेंसी में जैसे मान लीजिए हर पर्सन के लिए वो बढ़ जाती है, जैसे कि मान लीजिए जनरल के लिए कुछ बट गई, ओबीसी के लिए कुछ बट गई, फिर एससी के लिए कुछ बट गई और फिर एसटी के लिए कुछ बट गई। मान लीजिए इसमें जनरल के कैंडिडेट पूरे हो गए, ओबीसी के कैंडिडेट पूरे हो गए, एससी के कैंडिडेट मान लीजिए एससी के लिए इसमें निकली थी हंड्रेड वैकेंसी और उस हंड्रेड वैकेंसी मान लीजिए पचास वैकेंसी भरी गई थी, पचास वैकेंसी, तो वो जो पचास वैकेंसी बची हुई है उनको आगे कैरी फॉरवर्ड आगे ले जाने का जो नियम है वो कर दिया जाए। और इसमें भी पचास प्रतिशत का जो सिद्धांत है, जो पचास प्रतिशत का जो सिद्धांत है उसका उल्लंघन नहीं होना चाहिए। मतलब टोटल जो है वो पचास परसेंट में ही दिया जाना चाहिए। मतलब जो वैकेंसी है उनको अगली वैकेंसी में इन वैकेंसी को क्या कर दिया जाना चाहिए, उसमें ऐड कर दिया चाहिए। नेक्स्ट कहता है कि अन्य पिछड़े जो वर्ग की सूची में अति जोड़ या न्यून जोड़ के परीक्षण के आधार पर एक स्थायी गैर विधायी जो इकाई है वो होनी चाहिए, ताकि जो इनके आधार पर इनके बारे में देख सकते हैं, इनके आधार पर इनको बाउंडेशन लगा सकते हैं, यानी कि इनको देख सके। फिर उसके बाद जब ये हो गया था कि उच्चतम न्यायालय ने, सरकार ने जो इसके कदम उठाया था after ruling of Supreme Court, Supreme Court के आधार पर इसने सुप्रीम कोर्ट ने कुछ इस पे कदम उठाए थे, वो कौन कौन से थे कि जो उसके बाद में जो रामनंदन कमेटी आई थी वो अपॉइंट की गई थी, आइडेंटिफाई the नाम creamy layer among the OBC report submitted उन्नीस सौ तिरानवे, मतलब क्रीमी लेयर की पहचान के लिए रामनंदन गठित समिति गठन किया था, जिसने उन्नीस सौ तिरानवे में अपनी रिपोर्ट पेश की थी, जिसे स्वीकार कर लिया गया था। और उसके बाद फिर National Commission for Backward Classes जो स्टैब्लिश हुआ था 1993 में पार्लियामेंट एक्ट के तहत, उसमें भी राष्ट्रीय आयोग का गठन किया गया था संसद के अधिनियम द्वारा, और उसमें भी नौकरी आरक्षण के उद्देश्य में सूची में नाम जोड़ने और निकालने पर जो है वो विचार किया गया था कि किसका नाम जोड़ना है किसका नाम निकालना है उसके आधार पर। फिर इसमें जो Nullify the ruling with regard reservation, मतलब इसमें जो प्रोन्नत जो आरक्षण को सफ, जो समाप्त करने का जो मामला आया था उसको लाया गया था 77 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1994 यानी सतहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पचानवे में पास कराया गया था। और उसमें एक अनुच्छेद जो 16 था, आर्टिकल 16 था, उसमें एक नई व्यवस्था जोड़ी गई थी जिसमें यह बताया गया था कि उसमें राज्यों को यह शक्ति दी गई है कि अगर जो राज्य सेवाओं में जो प्रति मतलब जो पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं है, यानी कि जो काबिल लोग हैं, उसमें राज्य के अंतर्गत सेवाओं में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति को प्रोन्नति में आरक्षण दिया जा सकता है। परंतु जब ये आरक्षण दिया उन्होंने बात कर दी तो उसमें पिचासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2001 पार करा, पास करा था। उसमें अनुसूचित जाति और जनजाति अधिनियम, सरकारी सेवकों होते आरक्षण नियम में प्रोन्नति के मामले में जितने भी परिणाम निकले थे उनके बारे में बताया गया था और उसे जून उन्नीस सौ पचानवे से उसको क्या कर दिया गया था, उसको प्रभावी रूप से कर दिया गया था, प्रभावी कर दिया गया था। अब देखिए इसमें जो बैकलॉग वाली स्थिति थी, जो हमने आपको डिस्कस करा था कि बैकलॉग की जो वैकेंसी थी, backlog bar nullified by the eighty first constitution amendment act, यानी कि बैकलॉग जो रीति के संबंध में निर्णय जो लिया गया था उसमें इक्यासीवें संविधान संशोधन 2000 को जो तहत किया गया था उसको रद्द किया गया था। और परंतु आर्टिकल 16 में एक नया ही जो व्यवस्था उसमें और जोड़ी गई थी, जिसमें यह कहा गया था कि राज्य जो है, मतलब राज्य जो है जितने भी आरक्षित पद हैं, यानी कि जितने भी आरक्षित पद हैं उनके आधार पर उनको अनुवर्ती वर्ष में या वर्षों में भरने के लिए एक शक्तिशाली बनाए। और जितनी भी भर्तियाँ हुई हैं या साथ नहीं जोड़ा गया है या 50 परसेंट की सीमा का पालन किया जा सकता है, उसमें इन बैकलॉग में जो रिक्तियों में आरक्षण को 50 प्रतिशत वाले जो केस है उसको समाप्त कर दिया जाना चाहिए। यानी कि such class vacancy are not complement, मतलब इसमें जो 50 प्रतिशत वाला जो केस है उसको किस तरीके पूरी तरीके से समाप्त जो है वो कर दिया जाना चाहिए। और जब समाप्त करने की बात कर रही थी तो इसमें यहाँ पर देखिए 50 परसेंट सीलिंग तो पूरी तरीके से 50 परसेंट वाले केस को जो समाप्त कर दे, परंतु उसके बाद जो छिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे में पारित हुआ था, उसमें तमिलनाडु आरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे की जो नौवीं अनुसूची थी, नाइन्थ शेड्यूल था, उसमें इस न्यायिक समीक्षा के तहत इसका प्रोटेक्ट किया गया था। और इसमें जो उनहत्तर परसेंट रिजर्वेशन के जो आधार पर इसको करके कर दिया गया था, पचास प्रतिशत कर दिया गया था। नेक्स्ट आता है article seven abolition of untouchability, यानी कि अस्पृश्यता का अंत। अस्पृश्यता का अंत देखिए इसको थोड़ा सा समझते हैं। अस्पृश्यता का बात करते हैं यानी कि टचेबिलिटी, यानी कि जैसे आप लोगों ने देखा होगा छुआछूत वगैरह की बीमारी, यानी कि छुआछूत वगैरह की बीमारी तो खैर नहीं कह सकते हैं, परंतु आप लोगों ने देखा होगा कुछ केसेस ऐसे हुए हैं हमारे सामने लोग पीछे पिछले जमाने पिछले बड़े बुजुर्गों के अगर आधार पर देखें या कई जगह अभी भी ये कहा जाए कि छुआछूत का बहुत है, मतलब एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को आ, आ, कुछ समझता नहीं, मतलब जो ऊंची कास्ट वाले व्यक्ति होते थे नीचे कास्ट वाले व्यक्ति को इस तरीके से समझते थे कि ये छुआछूत के मामले मतलब इनको छूना नहीं है, ये समाज के पिछड़े और गंदे लोग हैं, मतलब इस तरीके से उनकी जो स्टेटमेंट थी वो बात करते हैं। हालांकि मैं कहना नहीं चाहूँगा इस बात को कि ये वर्ड इस तरीके से यूज़ करे जाए। तो उसमें जो है एंड इसमें आर्टिकल सत्रह के तहत उसको अस्पृश्यता को समाप्त करने की व्यवस्था की थी और इसमें कहा था कि इसका जो आचरण है वो किसी प्रकार का निषेध करता है, यानी कि आर्टिकल 17 जो है इसके आधार पर इसको खत्म करने की बात करता है। अब देखिए ये कहता है कि अनुच्छेद जो सत्रह है अस्पृश्यता को तो समाप्त करता है और उसका किसी भी रूप में पालन करने का निषेध करता है। अगर कोई व्यक्ति इसका पालन करता है तो उसका निषेध करता है। और इस अस्पृश्यता से भी जो भी उत्पन्न होती है, मतलब कोई भी अयोग्यता से लागू करने वाली उत्पन्न होती है तो उसके लिए अपराध जो है वो दंडनीय अपराध घोषित करता है। यानी कि हमारा जो समाज संविधान है, भारतीय समाज के परंपरा से चले आ रहे इस महान कलंक जो है उसको समाप्त करने की घोषणा नहीं करता, परंतु भविष्य में इसके किसी और के रूप में पालन करने से भी मना करता है। वो ये नहीं कहता है कि इसको पूरी तरीके से खत्म कर दो, वो ये कहता है कि खत्म तो करो इसे, परंतु आगे आने वाले इन फ्यूचर में इसमें किसी भी प्रकार की कोई आगे स्थिति ना हो, यानी कि आगे पालन नहीं करे तो उसको पूरी तरीके से जो है उसको क्या है खत्म कर दिया जाए। अब देखिए इसमें अनुच्छेद सत्रह और पैंतीस की बात करी गई थी, जैसे बताएंगे आपको, एक्सप्लेन करूंगा पैंतीस वाला भी केस। अब इसमें देखिए कि इसके अंदर जो बताया गया है वो ये कहता है कि इन 1976 अनटचेबिलिटी ऑफेंस, यानी कि अस्पृश्यता या अपराध नियम जो 1955 में मूलभूत संशोधन किया गया था और इसको नया नाम दिया गया था कि protection of civil right act 1952, यानी कि इसको नागरिक अधिकारों की रक्षा अधिनियम 1955 जो है वो कर दिया गया था। और इस आधार पर इसके जो विस्तार और इसके जो उपबंध जो वो और सख्त बना दिए गए थे, यानी कि इसको पूरी तरीके से समाप्त करने के आधार पर इसको बात करी गई थी। अब देखिए हम जो कहते हैं इसमें ये बताया गया है कि जो अस्पृश्यता शब्द the term untouchability has not be defined either in the constitution और इन एक्ट, मतलब ये जो अस्पृश्यता शब्द है वो कहीं भी हमारे संविधान में या किसी भी अधिनियम में इसको परिभाषित नहीं किया गया है। जब इसको परिभाषित नहीं किया गया, इसके बारे में कोई नहीं दिया गया, तो उस आधार पर क्यों करते हैं। अब देखिए यहाँ पर यह बताया गया है कि अगर कोई व्यक्ति इस आधार पर इस प्रश्न के दंड की व्यवस्था करता है और अस्पृश्यता के लिए अंत की बात करता है या अंत की बात करनी भी चाहिए कि मतलब आगे इन फ्यूचर में इसके किसी प्रकार का कोई पूरी तरीके से जो खत्म कर दिया। अगर कोई व्यक्ति इस तरीके की कोई इन बातों को मान्यता देता है, यानी कि अस्पृश्यता को बढ़ावा देता है, तो उसके आधार पर कार्यवाही की जा सकती है।
अब देखिए, यहाँ पर एक हमारा मैसूर हाई कोर्ट वाला केस आता आता है, उसने उच्च न्यायालय में इसमें जो है इसमें मैटर ऑफ़ आर्टिकल 17 अस्पृश्यता के मामले में एक सब्जेक्ट में इसमें ये कहा था कि ये जो शाब्दिक और जो व्याकरणिक जो शब्द हैं, ये जो है ऐतिहासिक मतलब इससे प्रयोग है जो इनका ऐतिहासिक है, वो इसका संदर्भ कुछ वर्गों में कुछ लोगों के जन्म और कुछ जातियों के आधार पर सामाजिक नहीं होता है। यानी कि कुछ व्यक्तियों के सामाजिक बहिष्कार और धर्म संबंधी सेवाओं इत्यादि से इनका बहिष्कार करना नहीं है। देखिए, वो इसके बारे में ये बात कहना चाहता है। वो ये कहता है कि अगर कोई व्यक्ति इनको बढ़ावा देता है, अगर कोई व्यक्ति इनको बढ़ावा देता है, उसके आधार पर कार्रवाई की जाएगी। और कार्रवाई करने के आधार पर इसमें ये बताया गया है कि अगर उसके आधार पर कार्रवाई की जाती है, उसमें इस अधिनियम के पाँच सौ रुपये का जुर्माना या छह महीने की सजा या दोनों जो है वो साथ साथ दी जा सकती है। अब देखिए, इसमें जब इसकी बात करी गई है कि इसमें जो protection act civil right act 1955 इसके आधार पर लाया गया था और इस आधार पर जब इसका एक्ट लाया गया था, इसमें ये बात करी गई थी। इसने ये कहा था कि जो व्यक्ति इस अस्पृश्यता के अपराध के लिए बात करेगा तो उसको कम से कम पाँच सौ रुपये का जुर्माना उसके ऊपर लगाया जाएगा और छह महीने की सजा या दोनों सजाएँ जो है वो साथ साथ उसको हो सकती है। परंतु इसके आधार पर जब 1955 के अस्पृश्यता अधिनियम आया था, उसके आधार पर इन्होंने कहा था कि उन्नीस, फिर उसके आधार पर ये बात करी गई थी इसने कि इसमें जो अस्पृश्यता के पालन के लिए विधिक दंड और कठोर कठोर जो इसको बदला दिया जाए। परंतु इसके नाम को बदलकर सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 कर दिया गया था। इसमें जो है कि लोक सेवक का यह कर्तव्य होगा कि वो अपराधों की जाँच करे और उसके आधार पर समुचित कार्यवाही करे। यदि कोई लेख सेवक उक्त अधिनियम के अधीन किए गए अपराधों की जाँच करने में कोई जानबूझकर उपेक्षा करता है, यानी कि जानबूझकर उपेक्षा करता है, यानी कार्य नहीं करता है तो यह माना जाए कि वह ऐसे अपराध को उत्प्रेरित करता है। कई बार आप लोगों ने देखा होगा कुछ पर्सन होते हैं, इन चीज़ों को मिलकर भी बढ़ावा देते हैं। और आपको पता है कि अनुच्छेद, ये अनुच्छेद ना तो अनुच्छेद सत्रह और ना ही अस्पृश्यता अधिनियम 1955 अस्पृश्यता कोई परिभाषा हमारे संविधान के अंदर नहीं दी गई है। और जो हमारा मैसूर वाला जो केस था जिसमें बताया गया है कि मैसूर उच्च न्यायालय ने अपने ही एक विनिश्चय में इसके अर्थ को स्पष्ट किया था, इसने कहा था कि इसका शब्द का कोई शाब्दिक अर्थ नहीं लगाया जा सकता। और शाब्दिक अर्थ में जो व्यक्तियों को कई कारणों से अस्पृश्य माना जैसा है कि जन्म रोग जन्म रोग, मृत्यु अन्य कारणों से उत्पन्न अस्पृश्यता। मतलब ये कहा जाता है कि जो सामाजिक कुरीतियां हैं इसको समझना चाहिए। भारतवर्ष में जो जाति प्रथा के संदर्भ में परंपरा से विकसित हुई हैं, सामाजिक बुराई का निवारण करता है, जाति प्रथा की देन है, ना कि शाब्दिक अस्पृश्यता शब्द का। तो इसमें जो एक केस निकल के आया था उसमें ये निकल के आया था कि जो आपका People's Union for Democratic Rights बनाम भारत संघ के मामले में उच्चतम न्यायालय ने ये केस आया था। उसमें एक आया था, अनुच्छेद सत्रह में ये कहा था कि ये कि जो ये मूल अधिकार है केवल राज्यों के विरुद्ध नहीं है बल्कि प्राइवेट व्यक्तियों के विरुद्ध भी उपलब्ध है। यह राज्य का संवैधानिक करता है कि वह इन अधिकारों का अतिलंघन करने से रोकने के लिए आवश्यक कदम। कई बार आप लोगों ने देखा होगा कुछ जगहों पर भी होती है कि ये व्यक्ति इस कास्ट का है, अच्छा ये व्यक्ति गरीब है, इस तरीके से इसको ये काम ज़्यादा करवाए, इनको ज़्यादा मजदूरी भी नहीं दी जाती, तो इस आधार पर ये काम करवाए जाते। देखिए, मैं इसमें आप लोगों को एक जैसे एक केस और था जिसमें आप लोगों को मैं थोड़ा सा एक एक्सप्लेन करना चाहूँगा, जिसमें कर्नाटक राज्य बनाम अप्पा वालू इंगाले का केस आया था। उसमें इसने सिविल अधिकार संरक्षण उन्नीस सौ पचपन की जो धाते उसके परीक्षण किया था और उसमें सिद्ध दोष पाए गए थे कि एक माह के कारावास और सौ रुपये जुर्माने के दंड से दंडित किया गया था। प्रत्याशी के विरुद्ध यह आरोप था कि उसने शिकायतकर्ता को नए बने ट्यूबवेल से इस आधार पर पानी ले से बलपूर्वक रोक दिया था कि वह अछूत था। और न्यायालय ने कहा कि अनुच्छेद सत्रह का जो उद्देश्य था समाज में इस तरीके की पारंपरिक जो अंधविश्वासों से मुक्ति दिलाना है जिनका कोई विधिक महत्व नहीं है, और जो दलितों को समाज के अन्य वर्गों के समान स्थान दिलाना है, यानी कि ऐसे सामाजिक आदर्शों की स्थापना करता है जहां पर जाति या धर्म के आधार पर उनका कोई निरोग या निषेध ना लगा जाए। मतलब आप लोगों ने देखा होगा कई केस दलितों के साथ भी इस तरीके से हुए हैं कि उनको पानी पीने से रोका जाता है। गांव में आप लोगों ने देखा होगा कि इस कुएं से पानी नहीं भरना क्योंकि आप अछूत हो, इस रास्ते से नहीं चलना कि आप अछूत हो। हमारे आते ही जैसे कुछ लोग कहते थे कि हमारे आते ही आप लोग साइड में हट जाए कि आप लोग चलने लायक नहीं। तो ये सारी की सारी जो बातें हैं उसके आधार पर, अछूतों के आधार पर इस तरीके के जो है वो उनसे आ, क्या नाम है, उनसे इस तरीके का व्यवहार करते थे। देखिए, इसमें कुछ अधिनियम थे जिनको अपराध माना जाता है, जैसे कि preventing any force from the entering place of public worship, अगर किसी व्यक्ति को सार्वजनिक पूजा स्थल में प्रवेश से रोकना या कहीं पर पूजा करने से रोकना है। दूसरा कहता है परंपरागत धार्मिक दार्शनिक के अन्य आधार पर जो ये अस्पृश्यता है उसको नहीं छोड़ा है। किसी भी दुकान, होटल या पब्लिक जो एंटरटेनमेंट है, पब्लिक मनोरंजन स्थल है उसे प्रवेश करने से रोकना है। मतलब नेक्स्ट आता है कि किसी भी शेड्यूल कास्ट के व्यक्ति है उनको अस्पृश्यता के आधार पर उसकी जो है बेइज्जती करने के आधार पर भी उसको अपराध माना गया है। मतलब अस्पतालों, शैक्षिक संस्थाओं, एजुकेशन इंस्टीट्यूट और हॉस्टल्स वगैरह में जो सार्वजनिक हित के लिए प्रवेश से रोकना है उसको भी माना गया है। प्रीचिंग अनटचेबिलिटी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली यानी प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से अस्पृश्यता को मानना है। रिफ्यूजिंग द सेल गुड्स और render services to any person यानी कि किसी व्यक्ति को सामान बिक्री या सेवाएं देने से रोकना है। तो ये सारी की सारी जो बातें हैं इनको अनुच्छेद सत्रह के अनुसार ये जो सारी की सारी बातें इनको शामिल किया गया था। और अनुच्छेद सत्रह के तहत उच्चतम न्यायालय ने व्यवस्था दी थी कि यह अधिकार निजी व्यक्ति या राज्य का संवैधानिक दायित्व होगा और इसके आधार पर इसको रोकने के लिए आधार पर संविधान जो है इसका आधार रोकने के लिए जरूरी कदम जो है उठाने चाहिए। अगर कोई व्यक्ति इनको नहीं रोकता है या इन चीज़ों को बढ़ावा देता है कि अस्पृश्यता को बढ़ावा दे रहा है या इनको नहीं रोकता है, तो उनके खिलाफ जो है वो किसी प्रकार से कार्रवाई की जा सकती है। नेक्स्ट आता है एबोल्यूशन ऑफ टाइटल्स, यानी कि उपाधियों का अंत। अब उपाधियां कौन सी होती हैं? देखिए उपाधियां होती हैं जिनको लोग बागों को कुछ उपाधियां प्रोवाइड की जाती हैं। अब देखिए अनुच्छेद जो 18 है उसके आधार पर मैं थोड़ा सा बता दूंगा, एक्सप्लेन कर दूं इसको स्टार्ट करने से पहले। देखिए अनुच्छेद 18 जो है राज्य किसी व्यक्ति को, चाहे वो नागरिक हो या विदेशी हो, मतलब उसको उपाधियां प्रदान करने से मना करता है। वो ये कहता है कि अनुच्छेद जो है भारत में ब्रिटिश शासनकाल में प्रचलित जितने भी हमारी सामंतवादी जो परंपरा थी उसका अंत करना है। किंतु जो आर्टिकल 18 है ये विद्या संबंधी उपाधियों को प्रदान करने की अनुमति देता है, केवल विद्या संबंधी, उनमें भी उनमें भी क्योंकि अनुमति देता है, उनमें भी व्यक्तियों में देश की सैनिक शक्ति को मजबूत करने तथा देश की प्रगति के लिए जो आवश्यक हो वैज्ञानिक विकास करने को जो प्रोत्साहन मिलेगा उनके आधार पर देगा, अन्यथा किसी भी आधार पर इसको वो मना करता है। अब इसमें मना करने के आधार पर देखिए, जैसे कहता है कि भारत के किसी भी नागरिक को या विदेशी सरकार से या कोई उपाधि स्वीकार करने से मना करता है, कोई विदेशी हो चाहे राज्य के अधीन किसी विश्वसनीय पद पर हो, राष्ट्रपति के सर्वसम्मति के बिना वो है वो नहीं ले सकता। अब देखिए इसमें कहता है कि it prohibits the state from conferring any titles except of military और एकेडमिक डिस्क्रिप्शन। ये कहता है कि निषेध करता है कि राज्य जो सेना या विद्या संबंधी सम्मान के सिवाय कोई भी उपाधि प्रदान नहीं करेगा। दूसरा कहता है कि भारत का चाहे कोई ना, नागरिक या विदेशी राज्य से कोई भी उपाधि प्राप्त नहीं करेगा, कैसे भी किसी प्रकार से कोई उपाधि प्राप्त नहीं करेगा। अगर वो किसी पोस्ट पर है, यानी किसी कोई विदेशी राज्य के अधीन लाभ या विश्वास या किसी पद को धारण किए हुए है, तो भी वो विदेशी राज्य से किसी प्रकार की उपाधि नहीं लेगा। अगर उसको लेनी है तो बिना वो राष्ट्रपति की परमिशन लेगा, बिना राष्ट्रपति की परमिशन के वो इस प्रकार का जो इस प्रकार का जो उपाधि है वो उसको धारण नहीं कर सकता। नेक्स्ट आता है नोट सिटीजन और former holding any post of यानी कि राज्य का अधीन लाभ या विश्वास का पद धारण करने वाला कोई भी व्यक्ति किसी विदेशी राज्य से या उसके अधीन किसी रूप में कोई भेंट, उपलब्धि या पद राष्ट्रपति की सहमति के बिना स्वीकार नहीं करे। अगर वो किसी प्रकार का लेता है गिफ्ट वगैरह उपाधि लेता है तो उसको सबसे पहले उसको प्रेसिडेंट है उससे परमिशन लेनी पड़ेगी। अगर वो परमिशन नहीं लेता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जा सकती है, अगर वो किसी भी विदेशी संस्था से या विदेशी आधार पर अगर वो गिफ्ट वगैरह लेता है।
जितने भी ये उपरोक्त प्रावधान दिए गए हैं इनसे ये स्पष्ट होता है कि जैसे ओपरा, जैसे कि हमारा जो औपनिवेशिक राज्य था उसमें दिए जाने वाले जो शब्द थे, जैसे महाराजा, राज बहादुर, राय बहादुर, राय साहब, दीवान बहादुर, ये सारे के सारे जितने भी पद थे अनुच्छेद अठारह के तहत प्रबंधित किया गया है, क्योंकि ये सारे के सारे राज्य के समक्ष समानता के अधिकार के विरुद्ध थे। तो कहीं ना कहीं ये लोगों को एक अलग अधिकार से प्रोवाइड करवाते थे। अब अलग अधिकार से प्रोवाइड करवाते थे तो इस आधार पर इनमें समानता का अधिकार जो था वो नहीं झलकता था। तो समानता का अधिकार जो नहीं झलकता था उसमें क्या था कि सन उन्नीस सौ छियानवे में, सन 1990 the Supreme Court upheld the constitution validity of national award. सन उन्नीस सौ छियानवे में उच्चतम न्यायालय ने जिन उपलब्धियों के संवैधानिक वैधता को उचित ठहराया था उसमें था कि भारत रत्न, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री, ये सारे के सारी जो थी इनकी घोषणा करी गई थी। और इनकी घोषणा इस तरीके से की थी कि जैसे भारत रत्न ने जो था वो आपके कला, साहित्य, विज्ञान की अभिवृद्धि के लिए विशिष्ट की गई सेवाओं के आधार पर दिया जाता था। और पद्म विभूषण जो था किसी भी क्षेत्र में विशेष सेवा जैसे सरकारी सेवकों द्वारा की गई सेवाएं आती थी। और पद्म भूषण जो था वो किसी भी क्षेत्र में जैसे कि उच्च कोटि की लोक सेवा होती थी और इसमें भी सरकारी डिपार्टमेंट से मतलब सरकारी जो सेवक थे तो उनके द्वारा की गई सेवाएं शामिल की जा सकती थी। पद्मश्री में भी वही सेवाएं शामिल की जा सकती थी। आप लोगों ने केस सुना होगा एक, जिसमें एक हमारे पर, जिसमें पर्सन थे तमिल, वो सॉरी तेलुगु फिल्मों के एक डायरेक्टर और अभिनेता थे जिनका नाम था आपका, अ, मोहन बाबू, और एक दूसरे पर्सन थे साउथ के ही है जो एक्टर थे हमारे, अ, ब्रह्मानंद जी, ब्रह्मानंद। तो उन्होंने आधार पर उन लोगों ने पद्म विभूषण उनसे वापस ले लिया गया था। क्यों? क्योंकि, अ, पद्म विभूषण वापस ले लिया था उनसे। उन्होंने ये कहा था कि उन्होंने अपने जो पद्म विभूषण था अपने नाम के आगे उसको लगाया था, जबकि इसमें, अ, अ, हमारे अनुच्छेद उसमें ये कहा गया है कि in rule this award not amount to titles within the meaning of article prohibits only hereby titles of nobody and there are no violative article 18 theory of equality does not mandate their merit should not be recognized. ये कहता है कि न्यायालय ने यह पुरस्कार उपाधि नहीं है, परंतु अनुच्छेद जो अठारह है उसमें इनका उल्लंघन नहीं होता। ये कहता है कि ये व्यवस्था प्रदान प्राप्त करने वाला कोई भी व्यक्ति है, मतलब इसमें अपने नाम के प्रत्यय उपसर्ग के रूप में इसका इस्तेमाल नहीं करेगा। अगर वो इन अपने नाम का इस्तेमाल करता है तो वो इस जो इन पुरस्कारों को उसको त्यागना पड़ेगा। उसी आधार पर उन्होंने अपने मूवी के प्रमोशन के लिए, एक मूवी के प्रमोशन के लिए अपने नाम के आगे पद्म विभूषण जैसे पद्मश्री लगा दिया था, जिसके आधार पर सरकार ने उनसे उन अवार्ड को वापस लेने की बात की गई थी। और national award was institute in 1954 और राष्ट्रीय पुरस्कारों की जो संस्थापना वो तो उन्नीस सौ चौवन में हुई थी। जनता पार्टी की सरकार के द्वारा जो मोरारजी देसाई थे डिसकंटिन्यू उन्नीस सौ सतहत्तर, मतलब उन्नीस सौ सतहत्तर में जो मोरारजी देसाई के नेतृत्व वाली जनता पार्टी आई थी उसने इस क्रम को तोड़ दिया था, परंतु देर बाद again revived in 1980 by the Indira Gandhi government. और इंदिरा गांधी की जो सरकार आई थी उसके बाद इसको सन उन्नीस सौ निन्यानवे में इसको दोबारा से शुरू कर दिया गया था। And thanks for watching this video, और आपको मिलते हैं नई वीडियो के साथ में।